Hello everyone, welcome to engineers vault. मेरा नाम है harpal Singh. Previous years papers के इस video में आज हम डिस्कस करेंगे Rajasthan WRD JEn civil 2013 के एग्जाम पेपर के बारे में। इस video में हम डिस्कस करेंगे जूनियर इंजीनियर Civil Diploma का question paper, जिसका एग्जाम जनवरी 2014 के अंदर कंडक्ट करवाया गया था। इस video में हम 100 क्वेश्चंस डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर आपको question paper और आंसर की, की pdf चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल है, आप वहां पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इस पेपर में आपको काफ़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से degree और Diploma दोनों स्टूडेंट्स के लिए यूजफुल रहेगी। तो मेक श्योर कि आप इस video को पूरा जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। इस पेपर में टोटल 100 क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिसके अंदर राजस्थान जीके के 20 क्वेश्चंस हैं और टेक्निकल Civil के 80 क्वेश्चंस हैं। ये 2 घंटे का question paper था, मैक्सिमम मार्क्स 100 थे। तो इस पेपर में पहले हम टेक्निकल के 80 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम राजस्थान जीके के बचे हुए 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 से। If L is the length, B is the width of the brick and T is the thickness of the mortar, the relation between these is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें ब्रिक की लेंथ एल दी गई है, ब्रिक की विड्थ बी दी गई है और थिकनेस टी दी गई है मोर्टार की, और हमें पूछा गया है कि इन तीनों के अंदर रिलेशन क्या होता है। हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, L is equal to two B, L is equal to B plus T, L is equal to B plus two T या फिर L is equal to two B plus T. देखिए इस तरह से ये स्ट्रेचर है, ये दो हेडर लगाए हैं ब्रिक के ऊपर। अगर ब्रिक की लेंथ एल होती है और ब्रिक की विड्थ बी होती है और ब्रिक की अगर डेप्थ डी होती है और ब्रिक को पूरा कवर करेंगे तो बीच के अंदर एक टी डिस्टेंस जो है वो रहती है जिसके अंदर हम मोर्टार फिल करते हैं। तो अगर हम इन तीनों के अंदर रिलेशन की बात करें तो L is equal to क्या हो जाएगा, L is equal to B plus T plus B, यानी कि टू बी प्लस टी, यानी कि जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा, L is equal to two B plus T. इसके अलावा एग्जाम में और भी चीज़ें ब्रिक्स के बारे में पूछी जाती हैं तो हम उनको भी देख लेते हैं। देखिए अगर ब्रिक का स्टैंडर्ड साइज या मॉडुलर साइज के बारे में पूछा जाए तो वो होता है 19 इंटू नाइन इंटू नाइन। यदि क्वेश्चन के अंदर नॉमिनल साइज पूछा जाए तो उसके अंदर क्या होता है कि मोर्टार की थिकनेस भी इंक्लूडेड होती है, तो ये हमें ध्यान रखना है। तो नॉमिनल साइज जो होता है वो होता है 20 centimetre by 10 centimetre by 10 centimetre, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। अगर ट्रेडिशनल ब्रिक के नॉमिनल साइज की बात की जाए तो वो होता है 23 centimetre by 11.4 centimetre by 7.6 centimetre. अगर हमें पूछा जाए कि 1 मीटर क्यूब ऑफ ब्रिक्स का वेट कितना होता है तो उसका वेट होता है 1800 किलो। अगर हमें पूछा जाए कि नंबर ऑफ ब्रिक्स कितनी आएंगी 1 metre cube of brick masonry के अंदर, तो उसके अंदर नंबर ऑफ ब्रिक्स आती है 500। इसको आप डायरेक्टली याद रख सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए जब हम इस वॉल्यूम को 1 मीटर क्यूब वॉल्यूम को जो हम डिवाइड करते हैं 1 ब्रिक के वॉल्यूम से, तो उसके अंदर हम स्टैंडर्ड साइज से डिवाइड नहीं करते हैं, उसके अंदर हम उसके नॉमिनल साइज से डिवाइड करते हैं जिसके अंदर उसके मोर्टार की थिकनेस भी इंक्लूड होती है। और अगर हमें क्वेश्चन में पूछा जाए कि average weight of the brick कितना लिया जाता है तो जनरली होता है 3 से 3.5 किलो वेट होता है एवरेज ब्रिक का। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Water absorption for a first class brick should not be more than. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे फर्स्ट क्लास ब्रिक के बारे में पूछा गया है, उसके अंदर वाटर एब्जॉर्प्शन होता है वो कितना होना चाहिए? ऑप्शन हमें दिए गए हैं 12 परसेंट, फिफ्टीन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट या फिर 25 परसेंट। देखिए जो फर्स्ट क्लास ब्रिक होती है उसके अंदर जो वाटर एब्जॉर्प्शन होता है वो 20 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो ये हमें ध्यान रखना है। सेकंड क्लास ब्रिक के लिए 22 परसेंट होता है और थर्ड क्लास ब्रिक के अंदर 24 परसेंट से ज़्यादा जो है वाटर एब्जॉर्प्शन नहीं होना चाहिए। तो ये तीनों वैल्यू हमें ध्यान रखनी है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ट्वेंटी परसेंट होता है फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए। देखिए कई बार क्वेश्चन के अंदर ट्वेंटी टू की जगह हमें यहाँ पे ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव दिया जा सकता है और थर्ड क्लास ब्रिक के लिए 24 की जगह 25% भी दिया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Granite after metamorphism transform to. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे ग्रेनाइट के बारे में पूछा गया है कि मेटामॉर्फिज्म होने के बाद उसका जो ट्रांसफॉर्मेशन किस में हो जाता है। ऑप्शंस दिए गए हैं, क्वार्टजाइट के अंदर वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है या फिर जेनेसिस के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है, शीस्ट के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है या फिर स्लेट के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए जो ग्रेनाइट है वो एक इग्निशियस रॉक है, टेम्परेचर और प्रेशर की वजह से ये क्या है कि जेनेसिस के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाती है, जो कि एक मेटामॉर्फिक रॉक है। तो ये हमें ध्यान रखना है कि जो ग्रेनाइट है वो जेनेसिस के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है, ग्रेनाइट इग्निशियस रॉक है और जेनेसिस जो है मेटामॉर्फिक रॉक है। अगर हमसे लाइमस्टोन के बारे में पूछा जाए जो कि एक सेडिमेंट्री रॉक है, तो लाइमस्टोन का जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो हो जाता है मार्बल के अंदर, जो कि एक मेटामॉर्फिक रॉक है। सैंडस्टोन जो कि सेडिमेंट्री रॉक है, इसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है क्वार्टजाइट के अंदर, जो कि एक मेटामॉर्फिक रॉक है, ये भी हमें ध्यान रखना है। शेल का ट्रांसफॉर्म हो जाता है स्लेट के अंदर, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो ये सारी जो टेबल के अंदर जो दी गई हैं रॉक्स हैं ये इंपॉर्टेंट हैं। क्वेश्चन के अंदर हमसे ग्रेनाइट के बारे में पूछा गया था, तो ये चेंज हो जाएगा जेनेसिस, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not an objective of seasoning of timber. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि सीजनिंग का कौन सा एक ऑब्जेक्टिव नहीं है, कौन सा एक उद्देश्य नहीं है। ऑप्शंस देखते हैं, reduction in shrinkage and warping, यानी कि श्रिंकेज एंड वार्पिंग के अंदर क्या है, रिडक्शन हो जाता है सीजनिंग की वजह से, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। रिडक्शन ऑफ वेट, वेट के अंदर जो है रिडक्शन हो जाता है, ये भी करेक्ट है। Increase in strength and durability, तो ये, ये भी सीजनिंग की वजह से होता है। Reduction of natural defects in timber, तो ये ऑप्शन जो डी है वो जो गलत है, यानी कि सीजनिंग की वजह से नेचुरल डिफेक्ट्स के अंदर क्या है, रिडक्शन नहीं होता है, जबकि सीजनिंग की वजह से डिफेक्ट्स क्रिएट हो सकते हैं टिम्बर के अंदर, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following in timber is caused by fungus. देखिए क्वेश्चन के अंदर पूछा गया कि फंगस की वजह से दिए गए चारों ऑप्शंस के अंदर कौन सा जो डिफेक्ट होता है। ऑप्शन हमें दिए गए हैं अपसेट्स, फोगजीनेस, ड्राई रोट या फिर वेट रोट। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि टिम्बर के अंदर कौन से कौन से डिफेक्ट्स होते हैं और वो किस कारण से उत्पन्न होते हैं। फंगस की वजह से जो डिफेक्ट्स आते हैं वो है ड्राई रोट होता है फंगस की वजह से, वेट रोट फंगस की वजह से होता है, white rot, brown rot, heart rot, blue stain और सैप स्टेन, ये जो सारे हैं ये फंगस की वजह से होते हैं, तो ये हमें ध्यान रखने हैं। अगर हमसे क्वेश्चन के अंदर नेचुरल फोर्सेज की वजह से डिफेक्ट्स पूछे जाएं तो वो होते हैं फोगजिनेस और डोगजिनेस।
Knot, shakes, deadwood, twist fibre, upset, chemical stain, water stain, wind cracks, coarse grain and ring galls. तो ये जो सारे हैं ये सारे के सारे होते हैं नेचुरल फोर्सेज की वजह से, ये भी हमें ध्यान रखने हैं। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए सीजनिंग की वजह से कौन से डिफेक्ट्स होते हैं टिम्बर के अंदर, तो वो होते हैं bow, cup, honeycombing, twist, warp, radial shakes, split, check, case hardening and collapse. तो ये सारे हमें ध्यान रखने हैं, ये सारे होते हैं सीजनिंग की वजह से। और अगर हमसे पूछा जाए कन्वर्जन की वजह से, तो जब हम कन्वर्जन करते हैं तो उसकी वजह से chip mark, diagonal grain, torn grain and vein, ये चारों जो होते हैं ये टिम्बर के कन्वर्जन की वजह से ये डिफेक्ट्स क्रिएट होते हैं। और अगर हमसे पूछा जाए कि इंसेक्ट्स की वजह से कौन से डिफेक्ट आते हैं, तो जो इंसेक्ट्स होते हैं जैसे बीटल्स, मराइन बोरर या फिर टर्माइट्स, तो इनकी वजह से जो डिफेक्ट्स क्रिएट होते हैं तो इनको हम क्लासीफाई करते हैं डिफेक्ट्स ड्यू टू इंसेक्ट्स। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है अपसेट होता है, ये नेचुरल फोर्सेज की वजह से होता है, फॉगजीनेस नेचुरल फोर्सेज की वजह से होता है, ड्राई रोट ये फंगस की वजह से होता है, और जो वेट रोट है ये भी फंगस की वजह से होता है, जैसा कि हमने यहाँ पे देख लिया है। गलत ऑप्शंस दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। For complete hydration of cement water content ratio needed is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि कंप्लीट हाइड्रेशन के लिए सीमेंट के कितना वाटर सीमेंट रेशियो रखा जाता है। हमें ऑप्शंस दिए गए हैं लेस देन 0.25, 0.25 से 0.35, 0.35 से 0.45 या फिर ग्रेटर देन 0.45। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए अगर क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा जाए कि ट्राई कैल्शियम सिलिकेट के हाइड्रेशन के लिए कितने वाटर रिक्वायरमेंट होता है, तो वो होता है 24% of the weight of the cement. Di calcium silicate के हाइड्रेशन के लिए जो वाटर रिक्वायरमेंट होती है वो होती है 21% of the weight of the cement. अगर हम इन दोनों का अप्रोक्सीमेट करें तो इन दोनों के कंप्लीट हाइड्रेशन के लिए, या फिर यूँ कहें कि सीमेंट के केमिकल रिएक्शंस के लिए जो वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, इन दोनों का जो निकालेंगे तो वो आएगा 23% of the weight of the cement. तो सीमेंट के केमिकल रिएक्शंस के लिए हमें 23% वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन सीमेंट के अंदर क्या है कि पोर्स होते हैं, वॉइड्स होते हैं, हमें सीमेंट का जेल बनाने के लिए 15% एक्स्ट्रा वाटर उसके अंदर ऐड करना पड़ता है, क्योंकि 23% तो केमिकल रिएक्शन के लिए रिक्वायर्ड होगा और जेल एक्शन के लिए 15% एक्स्ट्रा वाटर की रिक्वायरमेंट होगी। अगर हमें टोटल वाटर रिक्वायरमेंट पूछा जाए तो 23 प्लस 15% यानी कि 38% वाटर की रिक्वायरमेंट होगी, और ये 38% होगा किसका, वेट ऑफ द सीमेंट का 38% वाटर की रिक्वायरमेंट होगी कंप्लीट हाइड्रेशन सीमेंट के लिए। तो इसका आंसर जो क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है वो हो जाएगा ऑप्शन 3। अगर क्वेश्चन के अंदर हमें ओनली केमिकल रिएक्शंस के बारे में वाटर रिक्वायरमेंट के बारे के अंदर पूछा जाए तो वो उसका आंसर हो जाएगा 23% और कंप्लीट हाइड्रेशन के लिए तो उसका आंसर हो जाएगा 38%। तो ये दोनों बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If P is the standard consistency of cement, the amount of water used in conducting the initial setting time test on cement is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें दिया गया है पी, पी क्या है, स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी है सीमेंट की, और हमें पूछा गया है कि वाटर रिक्वायरमेंट बताओ इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट जब हम सीमेंट का करते हैं तो उसके अंदर कितना वाटर रिक्वायर्ड है उसके बारे में हमें पूछा गया है। हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, point six five P, point eight five P, point six P या फिर पॉइंट सेवन एट पी। देखिए इनिशियल सेटिंग टाइम के अंदर अगर हमसे पूछा जाए तो उसके अंदर वाटर रिक्वायरमेंट होता है पॉइंट एट फाइव पी। पी यहाँ पे स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी है, क्वेश्चन के अंदर दिया गया है। साउंडनेस टेस्ट जो हम करते हैं ली चैटलियर अपरेटस से, तो उसके अंदर जो हमें वाटर रिक्वायरमेंट होती है वो होती है point seven eight P. Compressive strength जब हम सीमेंट की टेस्टिंग करते हैं तो उसके अंदर वाटर रिक्वायरमेंट होता है P by four plus three percent. तो ये तीनों चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। क्वेश्चन के अंदर हमसे इनिशियल सेटिंग टाइम के अंदर बारे में पूछा गया है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following aggregate give maximum strength in concrete. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि मैक्सिमम स्ट्रेंथ चाहिए कंक्रीट की और इनमें से कौन सा जो एग्रीगेट है वो हमें मैक्सिमम स्ट्रेंथ देगा। ऑप्शन हमें दिए गए हैं rounded aggregate, elongated aggregate, flaky aggregate या फिर क्यूबिकल एग्रीगेट। देखिए अगर हमें मैक्सिमम स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट होती है तो हम क्या है कि क्यूबिकल एग्रीगेट अगर हम यूज करेंगे तो हमें मैक्सिमम स्ट्रेंथ मिलेगी। तो इसका आंसर है जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। अगर क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा जाए कि मैक्सिमम वर्केबिलिटी अगर हमें अचीव करनी हो तो उसके लिए हम राउंडेड एग्रीगेट का यूज करते हैं, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The maximum bulking of sand is likely to occur at a moisture content of. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि कौन से मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर मैक्सिमम बल्किंग होती है सैंड की। हमें ऑप्शंस दिए गए हैं पाँच परसेंट, आठ परसेंट, ग्यारह परसेंट या फिर चौदह परसेंट। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। एक ग्राफ दे रखा है जिसके अंदर क्या है कि यहाँ पे फाइन सैंड है, ये फाइन सैंड है, ये मीडियम सैंड है और ये कोर्स सैंड है। यहाँ पे मॉइस्चर कंटेंट को जैसे जैसे इंक्रीज करते हैं तो ये इन तीनों टाइप के सैंड के अंदर क्या होता है, इसके वॉल्यूम के अंदर क्या है कि इंक्रीमेंट होता है। तो ये परसेंटेज चेंज इन वॉल्यूम है यहाँ पे वाई एक्सिस पे और एक्स एक्सिस पे क्या है मॉइस्चर कंटेंट अगर हम इंक्रीज करते हैं चार से पाँच परसेंट मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर क्या होता है कि जो सैंड के अंदर जो बल्किंग होती है यानी कि इसके अंदर वॉल्यूम के अंदर जो इंक्रीमेंट होता है वो मैक्सिमम होता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन जो ए है कि ऑलमोस्ट पाँच परसेंट मॉइस्चर कंटेंट के ऊपर सैंड के अंदर जो बल्किंग है वो मैक्सिमम होती है। तो ये हमें ध्यान रखना है। अगर हमें क्वेश्चन के अंदर पूछा जाए कि फाइन सैंड है, मीडियम सैंड है और कोर्स सैंड है, इन तीनों के अंदर मैक्सिमम बल्किंग कौन सी सैंड में होती है, मिनिमम कौन सी में होती है, तो आप ग्राफ से देख सकते हैं कि जो मैक्सिमम बल्किंग होती है वो फाइन सैंड, जितनी फाइन सैंड होगी उसके अंदर बल्किंग उतनी ज़्यादा होगी, कोर्स सैंड के अंदर बल्किंग क्या है वो कम होती है सेम मॉइस्चर कंटेंट के लिए। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The upper limit of suspended particle in water for preparation of concrete is. Question के अंदर हमसे पूछा गया है कि अगर हम कंक्रीट का प्रिपरेशन करते हैं तो उसके अंदर जो सस्पेंडेड पार्टिकल अगर वाटर के अंदर प्रेजेंट हो तो उसकी मैक्सिमम, उसकी अपर लिमिट क्या होनी चाहिए। ऑप्शन में दिए गए हैं 200 ppm, 2000 ppm, 5000 ppm या फिर 10000 ppm। तो देखते हैं। देखिए अगर हम परमिशनल लिमिट की बात करें इम्प्योरिटीज इन वाटर, जब हम कंक्रीट को प्रिपेयर करते हैं तो उसके अंदर वाटर के अंदर क्या है कि जो ऑर्गेनिक कंटेंट है उसकी जो मैक्सिमम लिमिट होती है वो है 200 मिलीग्राम पर लीटर, यानी कि 200 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा ऑर्गेनिक कंटेंट नहीं होना चाहिए। उसके अंदर इनऑर्गेनिक कंटेंट की बात करें तो उसकी लिमिट होती है 3000 मिलीग्राम पर लीटर। सस्पेंडेड मैटर की बात करें उसकी लिमिट होती है 2000 मिलीग्राम पर लीटर। सल्फेट्स की बात करें तो उसकी लिमिट होती है 400 मिलीग्राम पर लीटर। और अगर हमें क्लोराइड सीएल की बात करें तो उसकी जो लिमिट होती है वो होती है 2000 मिलीग्राम पर लीटर प्लेन कंक्रीट वर्क के लिए, और 500 होती है रीइंफोर्स्ड कंक्रीट वर्क के लिए। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। क्वेश्चन के अंदर हमें सस्पेंडेड सॉलिड, सस्पेंडेड मैटर के बारे में पूछा गया है तो इसकी लिमिट क्या हो जाएगी 2000 मिलीग्राम पर लीटर, जिसको हम पीपीएम भी लिख सकते हैं इसकी यूनिट को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When combined with cement, which of the following constituents of the pozzolana combined with free lime released during the hydration of cement? Cement के मिश्रण के दौरान निम्न में से पुजोलाना का कौन सा घटक सीमेंट के जलयोजन के दौरान निकले मुक्त चूने के साथ संयुक्त हो जाता है? तो हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, silicon oxide, aluminium oxide, ferrous oxide या फिर मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, सिलिकॉन ऑक्साइड है जो मुक्त चूने के साथ संयुक्त हो जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The approximate ratio between strength of cement concrete at seven days and 28 days is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि सीमेंट कंक्रीट की 7 डेज और 28 डेज के अंदर जो स्ट्रेंथ गेन होती है तो उसका रेशियो कितना होना चाहिए। तो ऑप्शन हमें दिए गए हैं three by four, two by three, one by two या फिर वन बाई थ्री। तो देखते हैं। देखिए जो 7 डेज के अंदर जो स्ट्रेंथ गेन होती है वो 28 डेज का ऑलमोस्ट 2/3 होती है, ऑलमोस्ट 67% होती है। तो ये हमें ध्यान रखना है। अगर हम 3 डेज की बात करें तो वो 28 डेज का ऑलमोस्ट 50% होती है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया 7 डेज का, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। To make a 1 cubic metre of one ratio two ratio four by volume concrete, the volume of coarse aggregate required is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि कोर्स एग्रीगेट का कितना वॉल्यूम रिक्वायर्ड होगा जब हम एक कंक्रीट प्रिपेयर करते हैं और जो कंक्रीट के अंदर जो हम मिक्स यूज़ कर रहे हैं वो है एम फिफ्टीन यानी कि one ratio two ratio four. हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। अगर हम ड्राई वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट की बात करें तो वो होता है 1.54 times of wet volume of the concrete. तो ये जो रिलेशन है ये हमें ध्यान रखना है। इसका मतलब ये है कि जो ड्राई वॉल्यूम होता है कंक्रीट का वो 54% ज़्यादा होता है वेट वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट के। तो क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि हमें 1 क्यूबिक मीटर ऑफ जो है वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट तैयार करना है, तो उसके लिए हमें कितना ड्राई वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट चाहिए होगा, तो वो हो जाएगा 1.54 ड्राई वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट हमें चाहिए होगा। देखिए एम फिफ्टीन के रेशियो के अंदर क्या होता है, जो 1 होता है वो सीमेंट है, 2 जो सैंड है और जो 4 है वो एग्रीगेट है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम एग्रीगेट का परसेंटेज निकालना चाहें तो वो क्या हो जाएगा, फोर बाई सेवन जो होगा वो इतना उसके अंदर जो है कोर्स एग्रीगेट होगा। तो हम फोर बाई सेवन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टोटल ड्राई वॉल्यूम से जब हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास जो कोर्स एग्रीगेट का जो वॉल्यूम आ जाएगा वो हो जाएगा 0.88 मीटर क्यूब। और अगर हमें सैंड का वॉल्यूम निकालना हो तो हम क्या करेंगे, टू डिवाइड बाई सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे 1.54 को। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर हो जाएगा इसके जो नियर बाय जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगर क्वेश्चन के अंदर एम फिफ्टीन की जगह एम ट्वेंटी दिया होता जिसका रेशियो होता है one ratio one point five ratio three, अगर ये दिया होता तो इसके अंदर जो कोर्स एग्रीगेट की रिक्वायरमेंट होती है वो कितनी हो जाएगी, थ्री डिवाइडेड बाई फाइव पॉइंट फाइव, और इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे वन पॉइंट फाइव फोर से। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा 1.84 मीटर क्यूब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। With the same water content ratio the lower the maximum size of aggregate the strength of the concrete is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि अगर हम वाटर कंटेंट रेशियो को अगर हम सेम रखें, इस, इसको चेंज नहीं करें, उसके बाद अगर हम मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट को अगर हम रिड्यूस करेंगे, उसको कम करेंगे, तो कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। ऑप्शन हमें दिए गए हैं, वो इंक्रीज हो जाएगी, वो डिक्रीज हो जाएगी, वो सेम रहेगी या फिर नन ऑफ दीज। देखिए अगर वाटर कंटेंट को अगर हम फिक्स कर दें, सेम रखेंगे, उसके बाद अगर हम एग्रीगेट की मैक्सिमम साइज को अगर कम करेंगे तो जो कंक्रीट जो उससे मिलेगा उसकी जो स्ट्रेंथ होगी वो क्या है, इंक्रीज होगी। तो ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट है, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। One of the main demerit in using the lime mortar is that it. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें लाइम मोर्टार के बारे में पूछा गया है कि इसकी मेन डीमेरिट क्या है। ऑप्शन हमें दिए गए हैं is not durable, does not set quickly, swell या फिर इज प्लास्टिक। देखिए जो लाइम मोर्टार है उसकी जो मेन डीमेरिट वो है वो ये है कि ये है वो क्विकली सेट नहीं होता है, तो ये इसकी जो है मेन डीमेरिट है, जमता नहीं है, जल्दी से सेट नहीं होता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In mild steel iron content is about. देखिए क्वेश्चन में माइल्ड स्टील के बारे में पूछा गया है कि उसके अंदर आयरन कंटेंट कितना होता है। हम रोट आयरन की बात करें तो रोट आयरन के अंदर कार्बन कंटेंट होता है वो 0.15% से भी कम होता है। जो रोट आयरन होता है वो प्योरेस्ट फॉर्म होती है किसकी, आयरन की, तो ये हमें ध्यान रखना है। अगर हम माइल्ड स्टील की बात करें तो उसके अंदर जो कार्बन कंटेंट होता है वो होता है 0.5 से 0.25% के बीच में वेरी करता है, तो ये भी ध्यान रखना है। कास्ट आयरन की बात करें उसके अंदर जो कार्बन परसेंटेज होता है वो 2% से 4.5% के बीच में वेरी करता है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे माइल्ड स्टील के बारे में पूछा है तो माइल्ड स्टील के अंदर जो कार्बन कंटेंट होगा वो कितना होगा, मैक्सिमम 0.25% होगा, तो उसके अंदर क्या होगा, माइल्ड स्टील के अंदर क्या है कि 99% से भी ज़्यादा आयरन कंटेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The alloy used as plumber solder is. देखिए क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि प्लम्बर सोल्डर के अंदर जो एलॉय यूज किया जाता है वो कौन सा एलॉय यूज करते हैं। ऑप्शंस दिए गए हैं Y alloy, duralumin, lead tin alloy या फिर प्यूटर। प्लम्बर सोल्डर के अंदर जो हम एलॉय यूज करते हैं वो होता है लेड और टिन एलॉय होता है, तो ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, तो इसको हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The tensile strength of glass may be, glass की टेंसाइल स्ट्रेंथ के बारे में पूछा गया है। ऑप्शंस दिए गए हैं 10 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, 50, 80 या फिर 100 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो ग्लास की वो अप्रोक्सीमेटली होती है 15 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर की रेंज के अंदर आती है, तो ये इसका आंसर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो quantity of dryer in paints is limited to. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि पेंट्स के अंदर जो ड्रायर हम यूज़ करते हैं उसकी मैक्सिमम क्वांटिटी कितनी होती है। देखिए पेंट्स के अंदर जो हम ड्रायर यूज़ करते हैं तो उसकी जो क्वांटिटी है उसको लिमिट किया जाता है 8%, यानी कि 8% से ज़्यादा उसके अंदर ड्रायर की क्वांटिटी नहीं होनी चाहिए। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In plastic paints thinner used is. देखिए प्लास्टिक पेंट्स के बारे में पूछा गया है कि उसके अंदर कौन सा थिनर हम यूज करते हैं। ऑप्शंस दिए गए हैं ऑयल, स्पिरिट, वाटर या फिर नेफ्था। जो पेंट्स होता है उसकी जो विस्कोसिटी है उसको रिड्यूस करने के लिए उसके अंदर हम क्या है थिनर या फिर सॉल्वेंट उसके अंदर ऐड करते हैं। जो थिनर या सॉल्वेंट होते हैं वो क्या है वोलेटाइल होते हैं, वोलेटाइल लिक्विड होते हैं। इसका मतलब ये है कि वाष्पीकृत हो जाते हैं, उनका इवेपोरेशन होता है, हो जाता है एक बार पेंट अप्लाई करने के बाद। और इनका मेन काम ये रहता है कि उसकी विस्कोसिटी को रिड्यूस करना पेंट की, ताकि पेंट्स को सरफेसेस पे ईजिली अप्लाई किया जा सके। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। देखिए प्लास्टिक पेंट की जहां हम बात करते हैं तो उसके अंदर हम वाटर को यूज़ करते हैं as a thinner, as a solvent. और जब हम ऑयल पेंट्स की बात करते हैं तो उसके अंदर हम नेफ्था या फिर पेट्रोलियम स्पिरिट का हम यूज़ करते हैं एज ए थिनर। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। क्वेश्चन के अंदर जो हमसे प्लास्टिक पेंट के बारे में पूछा गया तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वाटर, जो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is an example of spirit varnish. देखिए क्वेश्चन के अंदर स्पिरिट वार्निश का एग्जांपल के बारे में पूछा गया है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, French polish, asphalt varnish, oil varnish या फिर स्पार वार्निश। देखिए जो वार्निश होता है ये क्या होता है, ये एक लिक्विड कोटिंग मटेरियल होता है जिसके अंदर रेजिन होता है। क्वेश्चन के अंदर बार पूछा जाता है कि रेजिन किसके अंदर पाया जाता है, तो वार्निश के अंदर एक रेजिन होता है जो ये लिक्विड जब ड्राई हो जाता है तो एक हार्ड ट्रांसपेरेंट फिल्म को फॉर्म करता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए मोस्ट ऑफ जो वार्निश होते हैं उसके अंदर क्या क्या होता है, रेजिन होता है, ड्राइंग ऑयल होता है, ड्रायर होता है और एक वॉलेटाइल सॉल्वेंट होता है। तो ये चारों चीज़ें उसके अंदर नॉर्मली होती हैं। देखिए उसके बाद अगर हम टाइप्स की बात करें वार्निश के, तो उसके टाइप्स होते हैं ऑयल वार्निश होते हैं, स्पार वार्निश होते हैं, एस्फाल्ट वार्निश होते हैं, फ्लैट वार्निश होते हैं या फिर स्पिरिट वार्निश भी होते हैं। तो इसके बाद अगर हम इनके यूजेज की बात करें तो इसका नॉर्मली यूज किया जाता है कि वुडन की सरफेसेस होते हैं उस पर वार्निश किया जाता है, या फिर हम पेंटिंग्स के ऊपर किया उसका यूज़ करते हैं, या फिर वेरियस डेकोरेटिव ऑब्जेक्ट्स के ऊपर भी इसका जो है यूज किया जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। अभी क्वेश्चन के अंदर हमसे जो पूछा गया है स्पिरिट वार्निश के बारे में, तो जो स्पिरिट वार्निश होता है इसका जो मेन यूज किया जाता है ये फर्नीचर के लिए इसको मेनली हम यूज़ करते हैं। और जो हम स्पिरिट वार्निश के अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करेंगे कौन कौन से टाइप के होते हैं, तो उसमें आते हैं सेलेक वार्निश, लेकर वार्निश, सब या फिर स्पिरिट वार्निश या फिर फ्रेंच पॉलिश वार्निश। क्वेश्चन के अंदर पूछा गया था स्पिरिट वार्निश का जो है एग्जाम्पल क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंच पॉलिश वार्निश, जिसका यूज हम करते हैं हाई क्वालिटी फर्नीचर के ऊपर वार्निश करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Coal tar pitch is classified on the basis of. देखिए क्वेश्चन के अंदर पूछा गया कि कोल टार पिच को क्लासीफाइड किया जाता है, किस बेस पे क्लासीफाई करते हैं हम। ऑप्शंस दिए गए हैं विस्कोसिटी के बेसिस पे, सॉफ्टनिंग पॉइंट के बेसिस पे, स्पेसिफिक ग्रेविटी के बेसिस पे या फिर डक्टिलिटी के बेसिस पे। तो जो कोल टार पिच होते हैं उनको क्लासीफाई किया जाता है सॉफ्टनिंग पॉइंट के बेसिस पे, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Ring and gall apparatus is used for which of the following test of the bitumen. देखिए रिंग एंड गॉल अपरेटस का यूज किसके लिए करते हैं, ऑप्शंस दिए गए हैं पेनिट्रेशन के लिए, विस्कोसिटी के लिए, सॉफ्टनिंग पॉइंट के लिए या फिर डक्टिलिटी के टेस्ट के लिए। तो पहले हम देखते हैं कौन कौन से अपरेटस यूज किए जाते हैं बिटुमिन के अंदर वेरियस टेस्ट के लिए। देखिए अगर हम सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट कर रहे हैं तो उसके लिए हम जो अपरेटस यूज करते हैं वो होता है ring and gall apparatus. Fire point का टेस्ट कर रहे हैं तो उसके लिए हम जो अपरेटस यूज करते हैं वो होता है पेंस्की मार्टिन अपरेटस। पेनिट्रेशन के लिए अगर हम यूज करते हैं तो उसका जो अपरेटस होता है पेनिट्रोमीटर। विस्कोसिटी की बात करें तो उसके लिए होता है और ऑरिफिस टाइप विस्कोमीटर। और डक्टिलिटी के लिए जो हम यूज़ करते हैं नॉर्मली पुलिंग डिवाइस यूज़ करते हैं, ब्रैकेट्स के अंदर उसको फिल कर दिया जाता है बिटुमिन को। और बिटुमिन की बात करें डक्टिलिटी को तो इसको नॉर्मली सेंटीमीटर के अंदर मेजर किया जाता है। तो ये सब चीज़ें भी हमें ध्यान रखनी है। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया रिंग एंड बॉल अपरेटस, तो उसको हम यूज़ करते हैं सॉफ्टनिंग पॉइंट के लिए, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Plaster of Paris contains about. Question में पूछा गया प्लास्टर ऑफ पेरिस है उसके अंदर कितना परसेंटेज वाटर होता है। ऑप्शंस दिए गए हैं three percent water, six percent water, eight percent water या फिर फोर परसेंट वाटर। तो देखते हैं पहले, देखिए जिप्सम की अगर हम बात करें तो उसका फॉर्मूला होता है calcium sulphate dot two H two O, यानी कि डाईहाइड्रेट होता है कैल्शियम सल्फेट का, तो ये हमें ध्यान रखना है। और जो प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात करें तो वो होता है calcium sulphate dot half H two O. तो ये दोनों फॉर्मूले हमें याद होने चाहिए। देखिए जिप्सम के अंदर जो वाटर कंटेंट होता है वो होता है ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन परसेंट। जब इसको हीट किया जाता है जिप्सम को 160 170 डिग्री सेल्सियस पे, तो जो वाटर कंटेंट है वो रिड्यूस होकर कितना ऑलमोस्ट छः परसेंट, सिक्स पॉइंट टू परसेंट के करीब वाटर कंटेंट पहुंच जाता है। तो इसका मतलब जो क्वेश्चन के अंदर पूछा गया वाटर कितना होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस के अंदर, तो वो होता है सिक्स परसेंट। जो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Self compacting concrete is characterised by, options में दिए गए हैं high powder component, high water powder ratio, cementitious material up to thirty percent, rough surface of finish. देखिए जो सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट होता है उसके अंदर क्या होता है कि हाई पाउडर कंपोनेंट होते हैं, जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Plan is a graphical representation of the features on large scale as projected on a. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें प्लान के बारे में पूछा गया है, ऑप्शन हमें दिए गए हैं horizontal plane, vertical plane, any plane या फिर नन ऑफ दीज। देखिए जो प्लान बनाया जाता है वो एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, वो होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर, तो ऑप्शन जो वन है इसका जो करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगर हमें एलिवेशन की बात करें तो वो हम वर्टिकल प्लेन के अंदर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The survey in which the curvature of the earth is taken into account is called. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया कर्वेचर जो है अर्थ का वो कौन सी सर्वे के अंदर उसको कंसीडर किया जाता है। ऑप्शन में दिए गए हैं geodetic survey, plan survey, preliminary survey या फिर हाइड्रोग्राफिक सर्वे। देखिए जो अर्थ का कर्वेचर है उसको कंसीडर किया जाता है वो किया जाता है जियोडेटिक सर्वे के अंदर, और अगर हम अर्थ के कर्वेचर को कंसीडर नहीं करते हैं तो उस सर्वे को हम बोलते हैं प्लेन सर्वे, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। देखिए जो जियोडेटिक सर्वे जो की जाती है नॉर्मली की जाती है जब हमारे पास जो सर्वे एरिया है वो बहुत बड़ा होता है, जिसका एरिया 260 स्क्वायर किलोमीटर से अगर एरिया ज़्यादा हो तो उसके लिए जो हम सर्वे करते हैं नॉर्मली वो होती है जियोडेटिक सर्वे। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। True bearing of a line is 10 degree and magnetic declination is 2 degree west, its magnetic bearing is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें ट्रू बियरिंग दी गई है 10 डिग्री और हमें मैग्नेटिक डिक्लिनेशन दिया गया है 2 डिग्री वेस्ट और हमें इसकी मैग्नेटिक बियरिंग बतानी है कि लाइन की मैग्नेटिक बियरिंग कितनी होगी। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। क्वेश्चन के अंदर इस तरह से हमें एक लाइन दी गई है। हमें क्वेश्चन के अंदर बोला गया है कि उसकी जो ट्रू बियरिंग है, जो ट्रू नॉर्थ है, उससे जो बियरिंग है हमें दी गई है 10 डिग्री हमें उसकी जो बियरिंग दी गई है लाइन की। और क्वेश्चन के अंदर हमें मैग्नेटिक डिक्लेशन दिया गया है 2 डिग्री वेस्ट। तो जो ट्रू नॉर्थ है उससे जो मैग्नेटिक नॉर्थ की हम बात करें तो उसका डिक्लिनेशन कितना हो जाएगा, 2 डिग्री हो जाएगा। हमें वेस्ट दिया गया है तो वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर, इस डायरेक्शन के अंदर 2 डिग्री हो जाएगा। और हमें क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है मैग्नेटिक बियरिंग बताओ, तो मैग्नेटिक बियरिंग क्या होती है, जो मैग्नेटिक नॉर्थ है उससे जो लाइन की जो बियरिंग होती है, यानी कि ये एंगल कितना हो जाएगा टू प्लस टेन, यानी कि ट्वेल्व डिग्री जो है वो उसकी मैग्नेटिक बियरिंग हो जाएगी। तो इसका आंसर जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए इसके अलावा अगर हम डायरेक्टली फॉर्मूले से देखना चाहें तो क्या होगा, true bearing is equal to magnetic bearing plus minus magnetic declination. अगर हमें ईस्ट दिया हो तो, तो मैग्नेटिक डिक्लिनेशन क्या पॉजिटिव आ जाएगा। अगर हमें यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर वेस्ट दे रखा है जैसे, तो मैग्नेटिक डिक्लिनेशन को हम माइनस करके लिखेंगे। टू बियरिंग हमें क्वेश्चन के अंदर 10 डिग्री दी गई है, मैग्नेटिक बियरिंग हमें निकालना है और यहाँ पे मैग्नेटिक डिक्लिनेशन 2 डिग्री वेस्ट दिया गया है तो हम उसको माइनस टू डिग्री लिख देंगे। मैग्नेटिक बियरिंग की जब हम वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, 12 डिग्री, यानी कि जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A fixed point of reference whose elevation is known is called. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि एक फिक्स्ड पॉइंट जिसका पॉइंट ऑफ रेफरेंस हमें पता हो तो उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं। देखिए ऑप्शन हमें दिए गए हैं reduced level, benchmark, change point या फिर स्टेशन। तो सर्वे के अंदर उस पॉइंट को हम बोलते हैं बेंचमार्क, तो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Staff reading over a station whose elevation is known is called. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि स्टाफ रीडिंग को हम क्या बोलेंगे उस पॉइंट पे जिसका एलिवेशन हमें पता हो। ऑप्शन हमें दिए गए हैं fore sight, back sight, intermediate sight या फिर ऑल ऑफ these. देखिए जिस पॉइंट का एलिवेशन हमें पता होता है तो उस, उस पे सबसे पहले हम बैक साइट लेते हैं, तो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A series of closed contour on a map indicates. देखिए क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि एक, एक सीरीज है क्लोज्ड कंटूर्स की। देखिए क्लोज्ड कंटूर जो होती है इस तरह से क्लोज्ड कंटूर होती है, तो ये जो क्लोज्ड कंटूर होती है ये, ये डिपेंड करता है कि जो हमें वैल्यूज दी गई है इस कंटूर लाइंस की वो किस तरह से। अगर देखिए अगर इनकी जो वैल्यू है इस तरह से अंदर की तरफ जाने पे इनकी जो एलिवेशन की जो वैल्यू हमें दी गई है वो इंक्रीज होती है तो इसका मतलब है वो सबमिट है। और अगर हम बाहर की तरफ जब जाते हैं बाहर की ओर इंक्रीज होती है तो इसका मतलब क्या है कि ये डिप्रेशन है। A close traverse, a depression, a summit या फिर इधर बी और सी। तो ये क्या कुछ भी हो सकता है, डिप्रेशन भी हो सकता है, ये सबमिट या वैली भी हो सकता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Area enclosed between curved boundary and a chain line can be found by. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि एक एरिया किसी कर्व बाउंड्री और और एक चेन लाइन के बीच के अंदर जो एरिया है उसको है किसके द्वारा हम फाइंड कर सकते हैं। ऑप्शंस देखे हैं Simpson's rule, Poncelet curve, Franke's rule या फिर ऑल ऑफ दीज। का जो आंसर दिया गया है वो है all of these. Next question देखते हैं। A flywheel starting from rest and accelerating uniformly performed 20 revolutions in 4 seconds. The angular velocity of flywheel after 8 seconds would be. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि एक फ्लाई व्हील है जो कि रेस्ट पे है, यानी कि इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है वो जीरो है और उसके बाद वो उस पर कांस्टेंट एक्सेलरेशन यानी कि उस पर अल्फा कांस्टेंट एक्सेलरेशन से वो एक्सेलरेट होता है, उसकी जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज होती है और उसकी जो वेलोसिटी है वो चार सेकंड के अंदर ट्वेंटी रेवोल्यूशन तक जो है वो पहुंच जाती है। उसकी एंगुलर वेलोसिटी हमें बतानी है फ्लाईव्हील की आठ सेकंड के बाद कि कितनी होगी। ठीक है, हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, thirty radian per second, thirty five radian per second, forty radian per second और फिफ्टी फाइव रेडियन पर सेकंड। देखिए हमें एंगुलर वेलोसिटी वो दी गई है किसके अंदर, रेवोल्यूशन के अंदर, रेवोल्यूशन पर सेकंड में, और हमें जो एंगुलर वेलोसिटी पूछा गया है एट सेकंड के बाद वो हमें बतानी है रेडियन पर सेकंड के अंदर, यानी कि इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। इनिशियली वो क्या है, रेस्ट पे है, तो उसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी, जीरो, और हमें क्या बताना है एट सेकंड के बाद उसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी होगी। अगर हम फोर सेकंड की बात करें कि फोर सेकंड पे जो है उसकी वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी कितनी होगी, तो हमें क्वेश्चन के अंदर दिया गया है कि ट्वेंटी रेवोल्यूशन कर रहा है वो फोर सेकंड के अंदर, तो इसका जो, इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो आएगा फाइव रेवोल्यूशन पर सेकंड। अगर हम रेवोल्यूशन पर सेकंड को रेडियन पर सेकंड के अंदर कन्वर्ट करना चाहें तो हमें क्या करना पड़ेगा, टू पाइप से उससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो फोर सेकंड के बाद उसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है वो कितनी हो जाएगी, टेन पाई रेडियन पर सेकंड। देखिए चार सेकंड के बाद अगर उसकी एंगुलर वेलोसिटी अगर ten pi radian per second हो जाती है तो इससे हम क्या कर सकते हैं कि ये फॉर्मूला लगा के इससे हम जो कांस्टेंट एक्सेलरेशन जो बोल रहे हैं तो उसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो कैसे आएगा, अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, W four minus W naught divide by T. यहाँ पे टी क्या है, चार सेकंड की बात है, क्योंकि इनिशियली वो जीरो से स्टार्ट हुआ, चार सेकंड के बाद उसकी जो एंगुलर वेलोसिटी कितनी होगी, टेन पाई हो जाएगी। तो ten pi minus zero divide by four करेंगे तो हमारे पास अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two point five pi radian per second square. अभी हम इस अल्फा का यूज करके डब्ल्यू एट की वैल्यू निकाल सकते हैं, देखते हैं कैसे निकलेगी। देखिए डब्ल्यू एट क्या हो जाएगा, W eight is equal to W naught plus alpha T. देखिए यहाँ पे मैंने डब्ल्यू नॉट यूज किया है तो यहाँ पर टी की जगह मैं एट सेकंड पुट कर दूंगा। अगर आप डब्ल्यू फोर यहाँ पे अगर लेते हैं तो अल्फा टी की जगह यहाँ पर आप फोर सेकंड ले सकते हैं। तो कैसे भी करेंगे तो आंसर सेम ही आएगा। तो W eight is equal to क्या आ जाएगा, जीरो प्लस अल्फा की वैल्यू हमने क्या पुट कर दी, point two point five pi, two point five pi into आठ सेकंड की बात कर रहे हैं हम, आठ सेकंड के बाद। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा sixty two point eight radian per second, जो कि ऑप्शंस के अंदर किसी के साथ मैच नहीं कर रहा है, यानी कि इसके अंदर जो ऑप्शंस हैं वो गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The efficiency of screw jack for a given value of angle of friction, कि हमारे पास एक फिक्स एंगल ऑफ फ्रिक्शन हम हमें दे रखा है, उस फिक्स एंगल ऑफ फ्रिक्शन के ऊपर उसकी जो एफिशिएंसी है वो किस पे डिपेंड करती है।
तो ये क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया, ऑप्शंस दिए गए हैं depends upon the weight lifted only, depends upon the effort applied only, depends upon the weight and effort only, या फिर इंडिपेंडेंट ऑफ वेट लिफ्टेड और एफर्ट अप्लाइड। तो जो स्क्रू जैक की एफिशिएंसी होगी किसी भी फिक्स्ड एंगल ऑफ फ्रिक्शन के लिए वो इंडिपेंडेंट होगी वेट लिफ्टेड और एफर्ट अप्लाइड। तो जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The unit of mass moment of inertia is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया कि मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया उसकी यूनिट क्या होती है। ऑप्शन में दिए गए हैं KG metre cube, KG metre square, KG metre या फिर केजी मीटर की पावर 4। पहले हम देखते हैं कि, अ, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकालते हैं। देखिए अगर हम आई की बात करें, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें तो उसका फॉर्मूला होता है सिग्मा एम आर स्क्वायर। एम यहाँ पे क्या होगा, मास होगा, आर जो है डिस्टेंस होगी। तो एम को हम केजी में लिखेंगे और जो आर है उसको अगर हम उसकी यूनिट मीटर माने तो क्या हो जाएगा, केजी मीटर स्क्वायर, यानी कि जो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो मास के डिस्ट्रीब्यूशन पे जो डिपेंड करता है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है पर आप चाहें तो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The time period of a simple pendulum will be doubled if. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि एक सिंपल पेंडुलम है उसका जो टाइम पीरियड है वो डबल हो जाता है यदि, ऑप्शन में दिए गए हैं its length is doubled, its length is halved, its length is increase 4 times या फिर its length is increase 8 times. तो सबसे पहले हम, अ, सिंपल पेंडुलम का फॉर्मूला देखते हैं। देखिए सिंपल पेंडुलम के टाइम पीरियड के लिए फॉर्मूला होता है T is equal to 2 pi and root of L by G. T को हमें डबल करना है तो 2 पाई और जी तो कांस्टेंट है, तो हम क्या करेंगे, लेंथ को अगर 4 गुना कर दें तो टी है वो 2 गुना हो जाएगा। सी है its length is increase 4 time, तो ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The percentage elongation of a material from direct tensile test indicates. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि अगर जब हम डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेंथ करते हैं तो उसके अंदर एलोंगेशन के अंदर चेंजेस होते हैं उस, और उसको हम परसेंटेज के अंदर लिख लेते हैं। वो जो एलोंगेशन है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, इंडिकेट करता है। ऑप्शंस दिए गए हैं डक्टिलिटी को, स्ट्रेंथ को, यील्ड स्ट्रेस को या फिर अल्टीमेट स्ट्रेंथ को। देखिए अगर एलोंगेशन के अंदर चेंजेस होंगे यानी कि उसकी लंबाई के अंदर चेंजेस होंगे तो वो स्ट्रेंथ तो होगा नहीं, ना तो स्ट्रेंथ होगा ना स्ट्रेस होगा, तो उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो 1 है डक्टिलिटी। मटेरियल को जब हम खींचेंगे उस पर टेंसाइल स्ट्रेस लगाएंगे तो उसकी लेंथ के अंदर जो चेंजेस होंगे वो उसकी डक्टिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A principal plane is a plane which carries. देखिए क्वेश्चन में प्रिंसिपल प्लेन के बारे में पूछा गया, ऑप्शंस दिए गए maximum shear stress, no shear stress, minimum shear stress या फिर नन ऑफ दीज। देखिए जो प्रिंसिपल प्लेन होता है उस पर क्या होता है, shear स्ट्रेस की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, यानी कि जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The maximum shear stress from Mohr circle is given by. Question के अंदर हमसे मैक्सिमम shear स्ट्रेस के बारे में पूछा गया है, ऑप्शन में दिए गए हैं the diameter of the circle, the distance of centre from origin, the distance of farthest point from origin, the radius of the circle.
देखिए जो मैक्सिमम shear stress होता है वो इक्वल होता है radius of the Mohr circle, तो ये हमें ध्यान रखना है। और इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है sigma maximum minus sigma minimum divide by two. इसको हम sigma one minus sigma two divide by two भी लिखते हैं। अगर हमें सिग्मा मैक्सिमम और सिग्मा मिनिमम की वैल्यू निकालनी होती है उसका फॉर्मूला तो ये भी हमें ध्यान रखना है। अगर यहाँ पे प्लस लेते हैं तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस आ जाएगा और माइनस लेंगे तो मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू हमें पता चल जाएगी। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, option D, radius of the Mohr circle. Next question देखते हैं। The number of reaction components possible at hinged end for a general loading is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया कि जनरल लोडिंग है, हिंज्ड एंड है, तो उस पर कितने रिएक्शन कंपोनेंट्स आएंगे, तो हम देख लेते हैं। देखिए ये डिपेंड करता है स्पॉट के अंदर। अगर रोलर स्पॉट है, अगर हम जनरल लोडिंग की बात करें, टू डी की बात करें, तो उस पर क्या है, एक रिएक्शन आएगा। हिंज्ड स्पॉट के अंदर दो रिएक्शंस आते हैं, फिक्स्ड स्पॉट के अंदर तीन रिएक्शंस आते हैं। और यही अगर हम थ्री डी की बात करें तो रोलर स्पॉट के लिए एक रिएक्शन होता है, हिंज स्पॉट के अंदर जो है तीन रिएक्शंस आते हैं और फिक्स्ड स्पॉट के अंदर छह रिएक्शंस आते हैं। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। तो अगर हम जनरल लोडिंग की बात करें टू डी के अंदर जो है अगर हिंज है तो उसके लिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A cantilever beam is one which supported with, option हमें दिए गए हैं one end hinged and other on roller, one end fixed and other on roller, both ends on roller, one end fixed and other end free. देखिए जो सिंपली सपोर्टेड बीम होता है उसके अंदर वन एंड जो होता है उसके अंदर हिंज्ड होता है, दूसरा एंड जो होता है रोलर सपोर्ट होता है। कैंटिलीवर बीम के अंदर वन एंड फिक्स होता है, दूसरा फ्री होता है। फिक्स्ड बीम के अंदर दोनों एंड जो फिक्स होते हैं, और जो कंटिन्यूस बीम होता है उसके अंदर क्या होता है कि एक से ज़्यादा स्पान होते हैं, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। क्वेश्चन के अंदर हमसे कैंटिलीवर बीम के बारे में पूछा गया है तो उसके अंदर क्या हो जाएगा, एक जो एंड है वो फिक्स हो जाएगा, दूसरा एंड क्या हो जाएगा, फ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The bending moment in a beam will be maximum where. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया कि बेंडिंग मोमेंट है बीम के अंदर कहाँ पे मैक्सिमम होगा। ऑप्शंस में दिए गए हैं the shear force is uniform, the shear force is maximum, the shear force is zero या फिर नन ऑफ these. देखिए इस तरह से सिंपली सपोर्टेड बीम का डायग्राम दे रखा है। पॉइंट लोड की वजह से हम अगर हम उसका एसएफडी बनाएंगे तो इस तरह से बनेगा और उसका बीएमडी बनाएंगे तो इस तरह से बनेगा। देखिए जो एसएफडी के अंदर क्या हो रहा है कि जो जहाँ जिस पॉइंट पे जो लोड लग रहा है, जो उसका जो साइन है वो चेंज हो रहा है। इस पॉइंट पे जो shear force की वैल्यू जो क्या है जीरो है, और उसी पॉइंट पे क्या है जो अगर हम बेंडिंग मोमेंट की बात करें तो उसकी वैल्यू क्या है, मैक्सिमम है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा कि जो बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम कहाँ होता है, जहाँ पे shear force की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A cantilever beam of length L is subjected to a moment M at its free end. The maximum shear force in beam will be. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें दिया गया है कि एक कैंटिलीवर बीम है जिसकी लेंथ हमें एल दी गई है, उसके ऊपर क्या हो रहा है कि फ्री एंड के ऊपर उसके ऊपर एम मोमेंट लग रहा है। तो हमें बताना है कि मैक्सिमम shear force की वैल्यू बतानी है कि मैक्सिमम shear force की वैल्यू कितनी होगी बीम के अंदर। तो पहले देखते हैं डायग्राम से कैसे होगा। देखिए इस तरह से हमें क्या दे रखा है, एक कैंटिलीवर बीम दे रखा है, उसके फ्री एंड पे हमने एम मोमेंट लगा रखा है। प्योर बेंडिंग का केस है तो shear force diagram बनाएंगे तो shear force की वैल्यू क्या है, हर एक पॉइंट पे जीरो होगी। क्वेश्चन के अंदर हमसे shear force के बारे में पूछा गया है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा, जीरो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The tensile reinforcement will be provided in a cantilever beam subjected to uniformly distributed load. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि हमें टेंसाइल रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करनी है किसी भी कैंटिलीवर बीम के अंदर जिसके ऊपर क्या है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा हो, तो उसकी जो लोकेशन है वो कहाँ पे होगी, वो बॉटम पे हम प्रोवाइड करेंगे टेंसाइल रीइंफोर्समेंट, या फिर उसके मिडिल में प्रोवाइड करेंगे, टॉप पे प्रोवाइड करेंगे, या फिर कहीं पे भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं, देखिए अगर हमें इस तरह से कैंटिलीवर बीम अगर दिया गया है तो उसके अंदर क्या होगा कि उसके अंदर इस तरह से बेंडिंग होगी। अगर इस तरह से अगर बेंडिंग होगी तो जो उसका अपर पार्ट है उसके ऊपर यहाँ पे टेंशन जो है जनरेट होगा और उसके बॉटम पे क्या है कंप्रेशन जनरेट होगा। तो जो कंक्रीट होता है वो टेंशन के अंदर वीक होता है और कंप्रेशन के अंदर स्ट्रॉन्ग होता है। तो इसके अंदर जो हम रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे, मेन रीइंफोर्समेंट, वो कहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, वो टॉप पे प्रोवाइड करेंगे। और अगर हमें सिंपली सपोर्टेड की बीम की बात करें तो उसकी जो अगर हम बात करें तो इस तरह से डिफ्लेक्शन होगा। इस तरह से अगर डिफ्लेक्शन होगा तो उसके अंदर क्या है बॉटम पार्ट पे क्या है टेंशन जनरेट होगा और अपर पार्ट पे वहाँ पे क्या है कंप्रेशन होगा। तो इस केस के अंदर क्या है हमें जो बॉटम पार्ट है वहाँ पे सिंपली सपोर्टेड बीम के अंदर जो हमें टेंशन रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। कैंटिलीवर के लिए हम कहाँ पे टॉप पे प्रोवाइड करेंगे और अगर हम सिंपली सपोर्टेड की बात करें तो कहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, बॉटम पे। तो ये दोनों बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A beam of rectangular cross section 100 by 200 mm is subjected to moment of 20 kilonewton. The maximum bending stress is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे दिया गया है कि एक रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है जिसका हमें दिया गया है 100 बाई 200 mm सेक्शन की डायमेंशन हमें दी गई है, उस पर क्या है एक मोमेंट लग रहा है 20 किलो न्यूटन का। तो हमें बताना है कि मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस जो है उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए फ्लेक्सर फॉर्मूला है, क्वेश्चन के अंदर हमसे मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस पूछा गया है, तो बेंडिंग स्ट्रेस की वैल्यू अगर हमें निकालनी है, वाई की वैल्यू हमें पता चल जाएगी, इसकी डायमेंशन पता है तो हमें आई की वैल्यू भी निकल जाएगी और क्वेश्चन के अंदर एम की वैल्यू हमें दी गई है तो सिग्मा मैक्सिमम की वैल्यू भी आ जाएगी। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए सिग्मा मैक्स क्या हो जाएगा, M divided by I into Y max. देखिए यहाँ पे जो वाई मैक्स है इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जो डेप्थ दी गई है उसका हाफ करेंगे, और जो आई की वैल्यू है इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो रेक्टेंगुलर के लिए क्या केस के अंदर क्या हो जाता है, B D cube by twelve होता है। इसको जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो सिग्मा मैक्स की फॉर्मूला चेंज होकर क्या आ जाएगा, six M divide by B D square आ जाएगा। और इसके अंदर एम की वैल्यू जब हम पुट करेंगे, एम की वैल्यू हमें 20 किलो न्यूटन मीटर के अंदर दी गई है, इसको हम क्या करेंगे न्यूटन एम एम के अंदर जब पुट करेंगे तो इसको क्या है 10 की पावर 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये अभी एम एम के अंदर आ गया है, न्यूटन एम एम के अंदर आ गया है। और बी डी की वैल्यू ऑलरेडी एम एम के अंदर हमें दी गई है, इसकी सब सारी वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास सिग्मा मैक्सिमम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 30 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, यानी कि जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The ratio of maximum shear stress to average shear stress in the case of rectangular cross section. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि मैक्सिमम shear स्ट्रेस और एवरेज shear स्ट्रेस का जो रेशियो है वो कितना होगा, किसके लिए, रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन के लिए। तो देखते हैं। देखिए अगर हम रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन की बात करें तो अगर हम उसका shear स्ट्रेस डायग्राम बनाएं तो इस तरह से आएगा। उसकी क्या सेंटर पे जो उसके अंदर shear स्ट्रेस की वैल्यू होती है वो मैक्सिमम होती है, वो कितनी होती है, वो एवरेज जो shear स्ट्रेस की वैल्यू होती है उसका 1.5 टाइम्स होता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। अगर यही हमें cross section, triangular cross section दिया जाए, उसकी जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो हाफ डेप्थ पे ही होती है और उसकी जो वैल्यू होती है टो मैक्स वो होता है 1.5 times of tau average. Shear stress की वैल्यू इसकी न्यूट्रल एक्सिस पे बात करें तो न्यूट्रल एक्सिस पे उसकी शीयर स्ट्रेस की जो वैल्यू होती है वो होती है फोर बाई थ्री, यानी कि 1.33 टाइम्स ऑफ टो एवरेज। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। कई बार क्वेश्चन के अंदर पूछा जाता है कि टो मैक्स और टो न्यूट्रल के बीच की डिस्टेंस जो होती है वो कितनी होती है, तो वो होती है एच बाई सिक्स। आप डायरेक्टली निकाल भी सकते हैं। ये टॉप से two by, two H by three depth पे होगा और ये एच बाई टू डेप्थ पे होगा, तो इन दोनों को अगर हम माइनस करेंगे तो हमारे पास एच बाई सिक्स आ जाएगा। तो ये बातें भी हमें ध्यान रखनी है। अगर हमें सर्कुलर सेक्शन दिया जाए तो उसके लिए जो टो मैक्स की वैल्यू होती है वो होती है फोर बाई थ्री। और क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है रेक्टेंगल के लिए, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A cantilever is subjected to a concentrated load W at the midpoint of the span, the slope at the free end will be. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे कैंटिलीवर बीम के बारे में पूछा गया है, जिसके ऊपर क्या है कि एक कंसंट्रेटेड लोड जो W एक्ट कर रहा है कहाँ पे, मिड पॉइंट पे। तो हमें बताना है कि उसके जो फ्री एंड है उसके ऊपर स्लोप की वैल्यू कितनी होगी। हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। देखिए जो कैंटिलीवर बीम के लिए जो स्टैंडर्ड फॉर्मूले हैं इनकी वैल्यू हमें पता होनी चाहिए। अगर किसी भी कैंटिलीवर बीम के एंड पे अगर डब्ल्यू लोड लग रहा हो तो उसका जो एंड स्लोप होता है वो होता है W L square divide by two E I. अगर हम यही डिफ्लेक्शन की बात करें तो इसी एंड पॉइंट पे जो डिफ्लेक्शन होगा मैक्सिमम होगा उसकी वैल्यू होगी W L cube divide by three E I. और मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे आएगा, इस फिक्स एंड पे आएगा, उसकी वैल्यू होगी डब्ल्यू इंटू एल। देखिए क्वेश्चन में हमसे जो पूछा गया वो है कि इस तरह से एक कैंटिलीवर बीम है और उसके मिड स्पान पे इस तरह से डब्ल्यू कंसंट्रेटेड लोड जो एक्ट कर रहा है, इस लोड की वजह से इस तरह से इसकी बेंडिंग होगी। इस सी पॉइंट पे हमें बताना है कि इसके अंदर स्लोप क्या होगा। देखिए यहाँ पॉइंट बी और जो पॉइंट सी है, यहाँ पे जो ये लाइन होगी ये स्ट्रेट लाइन फॉर्म होगी। तो यहाँ पे जो स्लोप आएगा पॉइंट बी पे और यहाँ पे जो स्लोप आएगा पॉइंट सी पे, इन दोनों स्लोप्स की जो वैल्यू होगी वो सेम होगी। देखिए जो पॉइंट बी है उस पे जो स्लोप की वैल्यू वो, वो इक्वल होगी पॉइंट सी पे जो स्लोप की वैल्यू है। ये कैंटिलीवर बीम का फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं W L square divide by two E I. देखिए यहाँ पे एल है जो स्पान लेंथ है, लेकिन यहाँ पे जो लोड लग रहा है वो एल बाई टू स्पान पे लग रहा है, तो यहाँ पे हम एल की जगह क्या पुट कर देंगे, एल बाई टू पुट कर देंगे, तो क्या आ जाएगा डब्ल्यू एल बाई टू का whole square divide by two A. इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा W L square divide by eight E I, यानी कि जो पॉइंट बी पे है स्लोप की वैल्यू आ गई है तो सेम वैल्यू सी पे हो गई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The maximum shear stress produce in a shaft is 5 newton per mm square. The shaft is 40 mm diameter. The value of twisting moment is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें मैक्सिमम shear स्ट्रेस की वैल्यू दी गई है कितनी, 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। हमें शाफ्ट का डायमीटर दिया गया है डी 40 एम एम और हमें पूछा गया क्वेश्चन के अंदर ट्विस्टिंग मोमेंट की वैल्यू कितनी होगी, आप बताइए। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए इस तरह से हमारे पास इक्वेशन ऑफ टॉर्जन है, तो ये इक्वेशन हमें ध्यान रखनी है। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें क्या है कि टो मैक्स की वैल्यू हमें दी गई है और जो है टॉर्क की वैल्यू हमसे पूछी गई है। हमें उसका डायमीटर दिया गया है तो हम आर और हम जे की वैल्यू हम निकाल सकते हैं।
तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए इस फॉर्मूले को हम क्या लिख सकते हैं, tau max divided by capital R is equal to torque divided by J. देखिए, देखिए जो जे होता है पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, वो क्या होता है, I X plus I Y. यहाँ पे आई सर्कुलर सेक्शन के लिए आई एक्स की वैल्यू क्या होती है, वो होती है पाई डी की power four divide by sixty four. Same value होती है आई वाई की, वो भी पाई डी की power four divide by sixty four. अब इन दोनों का समेशन करेंगे तो हमारे पास polar moment of inertia J की वैल्यू आ जाएगी, वो क्या होती है, पाई डी की power four divide by thirty two. तो यहाँ से हम टॉर्क की वैल्यू निकाल सकते हैं। टॉर्क क्या हो जाएगा, पाई डी की power three divide by sixteen multiply by tau max. यहाँ पे टो मैक्स की वैल्यू हमें फाइव दी गई है, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के अंदर हमें दी गई है। डी की वैल्यू हमें 40 एम एम दी गई है। इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास टॉर्क की वैल्यू क्या आ जाएगी, 62.8 की जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The power transmitted in kilowatt by a shaft rotating at a speed of n RPM transmitting a mean torque T in kg meter is given by। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें पावर ट्रांसमिटेड की वैल्यू बतानी है और इसकी वैल्यू आनी चाहिए किलोवाट की यूनिट के अंदर। अब हम क्वेश्चन के अंदर दिया गया है कि जो शाफ्ट रोटेट कर रही है वो एन आरपीएम की वैल्यू से वो रोटेट कर रही है और हमें जो वो टॉर्क दिया गया है इन केजी मीटर के अंदर, तो ये यूनिट जो केजी मीटर दी गई है ये हमें ध्यान रखना है। अभी हमें पावर की वैल्यू बतानी है, तो पावर का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, हमें पता है P is equal to two pi N T divide by sixty. तो जो पावर आती है वो किस में आती है, वॉट के अंदर। अगर हमें ये पावर किलोवाट के अंदर चाहिए होती है तो हम साठ की जगह इसको साठ हज़ार से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास ये जो है किलोवाट के अंदर जो है पावर आ जाएगी। लेकिन यहाँ पे कंडीशन ये है कि जो एन है वो आरपीएम में होना चाहिए और जो टॉर्क है वो न्यूटन मीटर के अंदर होना चाहिए। लेकिन हमें क्वेश्चन के अंदर जो केजी मीटर के अंदर टॉर्क दिया गया है, तो अभी देखते हैं टॉर्क की वैल्यू अगर हम केजी और मीटर के अंदर अगर इसकी वैल्यू रखेंगे केजी मीटर के अंदर, तो उसको हम क्या है कि 9.81 से उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके जो पावर है उसकी वैल्यू किलोवाट के अंदर आएगी। तो ये हमें ध्यान रखना है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, pi N T divide by तीन हज़ार साठ किलो वाट। तो जो ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In Brinell hardness test the type of indenter used is. देखिए जो ब्रिनल हार्डनेस टेस्ट किया जाता है उसके अंदर किस टाइप का जो इंडेंटर हम यूज करते हैं तो वो हमें बताना है। ऑप्शंस दिए गए हैं hard steel cone, hard steel ball, mild steel ball या फिर डायमंड कॉन। तो जो हम इंडेंटर यूज करते हैं वो होता है हार्ड स्टील बॉल। ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा, ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टफनेस इज, टफनेस के बारे में बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं ability to absorb energy during plastic deformation, higher ultimate strength, stress at yield, strain energy at yield. देखिए जो टफनेस होती है वो होती है ability to absorb energy during the plastic deformation, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए टफनेस के लिए एक और चीज़ मैं बता देता हूँ। देखिए इस तरह से हमने माइल्ड स्टील के लिए स्ट्रेस स्ट्रेस डायग्राम हमने पढ़ रखा होता है और यहाँ पे रप्चर पॉइंट होता है, अगर इस पॉइंट को हम नीचे मिलाते हैं तो ये जो कंप्लीट एरिया होता है ये रिप्रेजेंट करता है मॉडुलस ऑफ टफनेस को, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The field capacity of an irrigated soil depends upon. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि फील्ड कैपेसिटी के बारे में बताओ। ऑप्शन हमें दिए गए हैं both porosity, pore size, only on porosity, only on pore size, porosity and depth of the root zone. तो सबसे पहले हम देखते हैं फील्ड कैपेसिटी होती क्या है। देखिए अगर इस तरह से कोई सॉइल है और उसके ऊपर क्या हुआ, बारिश हुई, तो दो तीन दिन बाद क्या होगा, ये जो सॉइल के अंदर जो भी मॉइस्चर कंटेंट यहाँ पे आया, दो तीन बार कुछ जो है वाटर कंटेंट वो है ग्रेविटी एक्शन की वजह से ड्रेन आउट हो जाएगा, लेकिन कुछ वाटर है यहाँ पे सॉइल के अंदर, कुछ मॉइस्चर यहाँ पे रह जाएगा। उसका कारण है कैपिलरी एक्शन। कैपिलरी एक्शन के कारण कुछ वाटर है वहाँ पे ट्रैप होकर रह जाएगा, उसी को हम क्या कहते हैं, उस सॉइल की फील्ड कैपेसिटी बोलते हैं। अ, कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि जो ये वाटर है ड्रेन आउट कितना टाइम लगता है इसको ड्रेन आउट होने में, तो नॉर्मली दो से तीन दिन लगते हैं, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा। बहुत पोरोसिटी एंड पोर साइज पे डिपेंड करता है क्या, फील्ड कैपेसिटी, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The duty at field of crop is 100 hectare per cumec. If the canal losses are 25%, what is the duty at the head of the canal? देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि कैनाल के हेड पे ड्यूटी कितनी होगी, और हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि जो फील्ड है, फील्ड पे हमें उसकी ड्यूटी दी गई है 100 हेक्टेयर पर क्यूमेक, और हमें ये भी दिया गया है कि क्ला-, कैनाल के अंदर जो लॉसेस हैं वो 25% हो रहे हैं। तो हमें बताना है कि उसके हेड, हेड ऑफ द कैनाल पे ड्यूटी की वैल्यू कितनी होगी। देखिए हमें ऑप्शंस दिए गए हैं 750, 1250, 250, 800। देखिए इस क्वेश्चन के अंदर ऑप्शंस जो है वो गलत दिए गए हैं, क्योंकि देखिए अगर हम कैनाल से फील्ड की तरफ जाते हैं तो हम डिस्चार्ज की अगर बात करें तो डिस्चार्ज क्या है, डिक्रीज होता है, और अगर हम जब कैनाल हेड से फील्ड की ओर जाते हैं तो जो ड्यूटी की वैल्यू होती है वो इंक्रीज होती है। तो ये दोनों बातें हमें ध्यान रखती हैं, कई बार एग्जाम्स में ये डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। तो फील्ड के ऊपर हमें जो उसकी ड्यूटी की वैल्यू क्या है, 100 हेक्टेयर पर क्यूमेक हमें ड्यूटी की वैल्यू दी गई है, और इस कंसेप्ट से क्या है कि ड्यूटी की जो वैल्यू है हेड ऑफ द कैनाल पे 100 से कम होनी चाहिए। तो ये चारों ऑप्शन गलत हैं। जब हम डिस्चार्ज की बात करते हैं तो 25% लॉसेस हुए हैं, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि 75% ऑफ डिस्चार्ज जो है वो फील्ड तक पहुंच चुका है, 25% जो है लॉसेस हुए हैं। अगर क्वेश्चन के अंदर हमें डिस्चार्ज दिया जाए कि फील्ड पे 100 अगर डिस्चार्ज है तो हमें कैनाल हेड पे डिस्चार्ज पूछा जाए तो हम क्या करेंगे, हम 100 को क्या है 0.75 से डिवाइड कर देंगे, तो हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 133 पॉइंट समथिंग आएगी। और अगर हमें ड्यूटी के बारे में पूछा जाए तो अगर हमें ड्यूटी दी जाए 100 फील्ड पे और हमें ड्यूटी पूछी जाए कैनाल हेड पे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसमें 100 इंटू मल्टीप्लाई कर देंगे 0.75 को, ना कि डिवाइड करेंगे, तो हमारे पास जो आ, आ जाएगा आंसर वो आ जाएगा 75 हेक्टेयर पर क्यूमेक जो है ड्यूटी की वैल्यू आ जाएगी। तो ये हमें ध्यान रखना है।
The average delta of rice crop is nearer to. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे डेल्टा के बारे में पूछा गया है किसके लिए, राइस क्रॉप के लिए, कि उसकी वैल्यू कितनी होती है। ऑप्शंस दिए गए हैं 40 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर, 120 सेंटीमीटर या फिर 160 सेंटीमीटर। तो पहले हम देखते हैं कि राइस और वीट के बारे में जनरली ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो राइस के लिए जो डेल्टा की वैल्यू होती है वो होती है 120 सेंटीमीटर और जो वीट के लिए डेल्टा की वैल्यू होती है वो होती है 40 सेंटीमीटर। हम नॉर्मली क्या है, डेल्टा और जो कोर डेप्थ है उसके बीच में कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है, तो हमें कोर डेप्थ की जो वैल्यू है वो भी पता होनी चाहिए कि राइस के लिए जो कोर डेप्थ की वैल्यू होती है वो होती है 19 सेंटीमीटर और जो वीट के लिए वो होती है वो होती है 13.5 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया डेल्टा, तो डेल्टा की वैल्यू कितनी हो जाएगी राइस के लिए, तो वो हो जाएगी 120 सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Water for domestic use should be, option हमें दिए गए हैं sweet smell, faint smell, inoffensive smell या फिर नो स्मेल। देखिए जो घरों के अंदर जो हम वाटर हम यूज करते हैं उसके अंदर कोई भी स्मेल नहीं होनी चाहिए, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। For ordinary domestic sewage BOD reaction is expected to get completed in the about at 20 degree Celsius. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि ऑर्डिनरी डोमेस्टिक सीवेज के लिए जो बीओडी रिएक्शन है वो एक्सपेक्टेड टू गेट कंप्लीटेड, यानी कि उसको कंप्लीट होने के लिए कितना एक्सपेक्टेड टाइम लगेगा। टेम्परेचर हमें दिए गए हैं 20 डिग्री सेल्सियस पे। ऑप्शंस में दिए गए हैं 5 डेज, 10 डेज, 20 डेज या फिर 30 डेज। तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए बीओडी के बारे में कुछ चीज़ें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं बता देता हूँ। देखिए अगर जब हम बीओडी की टेस्टिंग करते हैं नॉर्मली तो वो हम करते हैं 20 डिग्री सेल्सियस के लिए करते हैं, 5 डे बीओडी हम निकालते हैं तो उसको हम बीओडी 5 लिखते हैं। ओके, तो जो बीओडी 5 होता है वो बीओडी अल्टीमेट का कितना होता है, 68% होता है। और अगर हम बीओडी 10 की बात करें तो वो बीओडी अल्टीमेट का 90% होता है। अगर हम स्टैंडर्ड डोमेस्टिक सीवेज की बात करें तो उसके अंदर जो बीओडी होता है वो 80 gram per capita per day होता है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। और जो पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर हम यूज़ करते हैं तो उसके अंदर बीओडी की वैल्यू कितनी है, जीरो होनी चाहिए, ये भी हमें ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन के अंदर हमें टेस्टिंग के बारे में पूछा जाए तो हम 5 डे कर देंगे, लेकिन हमें टेस्टिंग के बारे में नहीं पूछा है, हमें पूछा है कि, कि एक्सपेक्टेड टू गेट कंप्लीटेड जो बीओडी रिएक्शन है वो कितने टाइम के अंदर कंप्लीट हो जाती है। जनरली 30 दिन के अंदर क्या है वो ऑलमोस्ट 99% वो कंप्लीट हो जाती है। तो इसका जो आंसर है वो डी करेक्ट हो जाएगा, तो हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फॉर एनी वेस्ट ऑप्शंस दिए गए हैं COD may be less than BOD, BOD and COD are equal, COD is always greater than BOD या फिर depending upon percentage of biodegradable matter it may be either way. तो सबसे पहले हम देखते हैं बीओडी और सीओडी के अंदर क्या रिलेशन होता है। देखिए थियोरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड की बात करें वो ऑलमोस्ट इक्वल होता है किसके, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड के, जो कि ग्रेटर देन होता है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड से और जो कि ग्रेटर देन होता है टोटल ऑर्गेनिक कार्बन। तो ये जो रिलेशन है ये हमें ध्यान रखना है। हमें क्वेश्चन के अंदर बीओडी और सीओडी के बारे में ही सिर्फ पूछा गया है। तो बी जो सीओडी होता है वो हमेशा बड़ा होता है किससे, बीओडी से, तो ये हमें ध्यान रखना है। तो जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा, COD is always greater than BOD. Next question देखते हैं, हार्डनेस इज डिजायरेबल फॉर। देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे हार्डनेस के बारे में पूछा गया है, ऑप्शन में दिए गए हैं laundering, boiling feed water, wash water of sinks and porcelain tube, या फिर कार्डियोवैस्कुलर डिजीज। तो पहले हम देख लेते हैं कि हार्ड वाटर, हार्डनेस की वजह से क्या एडवांटेज होते हैं, क्या डिसएडवांटेज होते हैं। तो जो हार्ड वाटर है it prevents lathering of soap, तो ये हमें ध्यान रखना है। उसके देखिए हार्ड वाटर की वजह से क्या होता है कि lime scale a hard crust form inside kettle, जो कैटल्स होती हैं और जो पाइप्स होती हैं उसके अंदर क्या है लाइम स्केल, लाइम की स्केलिंग होना स्टार्ट हो जाती है, उसके ऊपर क्या है लाइम की एक परत जम जाती है, जिसकी वजह से क्या है कि हमें ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ती है, एनर्जी का वेस्टेज ज़्यादा होता है। तो ये हार्ड वाटर की वजह से होता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। हार्ड वाटर के एडवांटेज की बात करें तो हार्ड वाटर के अंदर अगर कैल्शियम आयन की प्रेजेंस ज़्यादा है तो वो हमारे क्या है चिल्ड्रंस के दांतों के लिए या हमारी हड्डियों के लिए वो अच्छा है। और जो हार्ड वाटर है it helps to reduce the heart diseases. तो जो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ होती हैं, जो हार्ट की जो भी डिजीज़ होती है उसके लिए हार्ड वाटर क्या है थोड़ा अच्छा होता है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the ratio of volume of voids to the total volume of a given soil is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे रेशियो पूछा गया है, किसका ratio, volume of voids divided by total volume of the given soil. Option देखते हैं क्या दिए गए हैं, void ratio, porosity, air content या फिर एयर रेशियो। तो इन चारों के फॉर्मूले पहले देख लेते हैं क्या होते हैं। देखिए जो वॉइड रेशियो होता है ई से रिप्रेजेंट करते हैं, वो होता है volume of void divided by volume of solid. Porosity होता है वो होता है volume of void divide by total volume of the soil. Air content जो होता है वो होता है volume of air divided by volume of voids, और जो एयर वॉइड होता है वो होता है volume of air divided by total volume of the soil. Question के अंदर हमसे पूछा गया है volume of void divided by the total volume of soil, यानी कि जो हमारा जो ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the ratio of weight of water to the weight of solid is called. Option हमें दिए गए हैं degree of saturation, water content, void ratio या फिर पोरोसिटी। देखिए पहले हम सारे फॉर्मूले देख लेते हैं। देखिए जो डिग्री ऑफ सैचुरेशन होता है वो होता है volume of water divided by volume of voids. Water content होता है weight of water divided by weight of solids. Void ratio होता है volume of void divided by volume of solids. Porosity होता है volume of void divided by total volume. तो क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है weight of water divided by weight of solid, तो ये होता है वाटर कंटेंट, जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, density index for a natural soil is used to express. Question के अंदर हमसे डेंसिटी इंडेक्स के बारे में पूछा गया है, ऑप्शन में दिए गए हैं percentage voids, relative compactness, shear strength of clay, specific gravity. देखिए जो डेंसिटी इंडेक्स होती है नेचुरल सॉइल की वो रिप्रेजेंट करती है उसकी रिलेटिव कॉम्पैक्टनेस को, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, The relation between void ratio E, specific gravity G, water content W and degree of saturation S is given by. देखिए हमें डायरेक्ट फॉर्मूला पूछा गया है और फॉर्मूला क्या होता है, E S is equal to W G, यानी कि जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा, E is equal to W G divide by S. Next question देखते हैं। The relationship between the time factor TV, coefficient of consolidation CV and the length of drainage path D, the time T is given by. Question के अंदर हमें से, अ, जो है डायरेक्ट टाइम फैक्टर टीवी का फॉर्मूला पूछा गया है। तो जो टाइम फैक्टर टीवी का फॉर्मूला होता है वो होता है TV is equal to C V dot T divide by D square, यानी कि जो टाइम फैक्टर होता है वो ड्रेनेज पाथ की जो लेंथ होती है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसकी स्क्वायर के, और जो टाइम होता है टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The minimum coefficient of lateral friction for a highway is. Lateral friction के बारे में पूछा गया है कि इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होती है हाईवे के अंदर। ऑप्शन हमें दिए गए हैं 1.5, 0.4 या फिर 0.15। देखिए अगर लेटरल फ्रिक्शन की मिनिमम वैल्यू की बात करें तो उसकी वैल्यू होती है 0.15, अगर लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन की बात करें तो उसकी वैल्यू होती है 0.35। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। For earthen road the most common camber is. देखिए अर्दन रोड के बारे में पूछा गया है कि मोस्ट कॉमनली हम जो कैम्बर प्रोवाइड करते हैं उसकी वैल्यू कितनी होती है, तो उसकी वैल्यू होती है 1 इन 20। ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। अर्दन रोड के लिए मोस्टली हम 1 इन 20 जो है कैम्बर की वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, ये तो हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Minimum super elevation on a curve is equal to. Option दिए गए हैं 0, 7%, कैम्बर या फिर ग्रेडियंट। देखिए जो मिनिमम सुपर एलिवेशन होता है कर्व रोड पे तो उसकी वैल्यू हम प्रोवाइड करते हैं मिनिमम वो होता है कैम्बर के इक्वल वो होना चाहिए कम से कम। अगर हम मैक्सिमम, अ, अगर सुपर एलिवेशन की बात करें तो वो डिपेंड करता है रोड पे। अगर हम प्लेन एंड रोलिंग टेरेन की बात करें तो उसकी वैल्यू होती है 7%। अगर हम हिल रोड्स की बात करें तो मैक्सिमम जो सुपर एलिवेशन उसकी वैल्यू होती है 10%। अगर हम urban road stretches with frequent intersections की बात करें तो उसके लिए जो मैक्सिमम ई मैक्स की वैल्यू होती है वो होती है 4%। तो ये वैल्यू भी ध्यान रखनी है, मैक्सिमम ये होता है और मिनिमम पूछे तो इक्वल टू कैम्बर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In example of a rigid pavement is. Rigid pavement का एग्जाम्पल हमें बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं earthen road, water bound macadam road, bitumen road या फिर कंक्रीट रोड। तो जो रिजिड पेवमेंट है वो कौन सा हो जाएगा, कंक्रीट रोड, यानी कि ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। वाटर बाउंड मैकेडम और बिटुमिन रोड के बारे में पूछा जाए तो ये क्या है, ये है फ्लेक्सिबल पेवमेंट्स, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The minimum number of longitudinal steel bar in RCC rectangular column must be. देखिए हमें क्या बताना है, minimum number of longitudinal bars बताने हैं आरसीसी रेक्टेंगुलर कॉलम के अंदर। ऑप्शन में दिए गए हैं 2, 4, 6, 8। देखिए अगर रेक्टेंगुलर कॉलम की बात करें minimum number of longitudinal steel bars होती हैं वो होती हैं 4। अगर हम सर्कुलर कॉलम की बात करें तो उसके अंदर जो minimum number of longitudinal steel bars होती हैं वो होती हैं 6। तो ये दोनों बातें हमें ध्यान रखनी है। रेक्टेंगुलर के लिए कितनी होती हैं, 4। ऑप्शन बी है जो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The effective throat size of a fillet weld is, देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे इफेक्टिव थ्रोट साइज के बारे में पूछा गया है फिलेट वेल्ड के लिए। अब ऑप्शन में क्या दिए गए हैं, point seven zero seven times the size of the weld equal to the size of the weld, function of the angle between tension sides, hypotenuse of the triangle. देखिए सबसे पहले हम इफेक्टिव थ्रोट साइज की बात करें तो उसका फॉर्मूला होता है, थ्रोट साइड्स को हम टी से रिप्रेजेंट करें तो वो होता है के इंटू एस। देखिए एस यहाँ पे क्या होता है, साइज ऑफ द वेल्ड होता है, और यहाँ पे के क्या है, कॉफिशिएंट है, और ये के की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है हम देखते हैं। देखिए ये जो के की वैल्यू होती है ये डिपेंड करती है connection angle between fusion faces. देखिए ये एंगल पे डिपेंड करती है। नॉर्मली क्या है कि 90 डिग्री तक के जो एंगल होते हैं 60 टू 90, उसके लिए इसकी वैल्यू कितनी होती है, point seven, point seven zero seven, इसको हम लिख सकते हैं वन बाई अंडर रूट टू। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो अगर ये एंगल है, जो angle between the fusion faces, अगर ये एंगल चेंज होगा तो क्या है कि के की वैल्यू चेंज होगी। अगर के की वैल्यू भी चेंज होगी तो थ्रोट थिकनेस है वो भी चेंज होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि थ्रोट थिकनेस वो डिपेंड किस पे करती है, वो डिपेंड करती है, it's a function of the angle between the tension side. तो ऑप्शन सी है जो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The most economical section for column is, देखिए कॉलम के लिए हमें मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन के बारे में बताना है। ऑप्शंस दिए गए हैं I section, tubular section, solid round section या फिर रेक्टेंगुलर सेक्शन। कॉलम्स के लिए जो मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन होता है वो होता है ट्यूबुलर सेक्शन, यानी कि जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीपीएम इज, ऑप्शन में दिए गए हैं activity oriented, event oriented, time oriented या फिर रिसोर्स ओरिएंटेड। देखिए तो जो पार्ट होता है वो क्या होता है, इवेंट ओरिएंटेड होता है नेटवर्क, लेकिन जो सीपीएम होता है वो होता है एक्टिविटी ओरिएंटेड नेटवर्क होता है। जो पार्ट होता है उसके अंदर जो अप्रोच ली जाती है होती है प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच यूज़ करते हैं, लेकिन जो सीपीएम है उसके अंदर हम डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच का यूज़ करते हैं। जो पार्ट होता है उसको हम unique non repetitive types of work जैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट, उसके लिए हम पार्ट का यूज़ करते हैं। अगर हम सीपीएम की बात करें सूटेबल होता है रिपीटेटिव टाइप्स ऑफ वर्क्स के लिए। जो पार्ट होता है वो थ्री टाइम एस्टिमेट होता है, लेकिन जो सीपीएम होता है वो सिंगल टाइम एस्टिमेट होता है। पार्ट के अंदर क्या होता है कि जो एक्टिविटीज़ है वो बीटा डिस्ट्रीब्यूशन कर्व को फॉलो करती हैं, लेकिन अगर हम पूरे प्रोजेक्ट की बात करें, होल प्रोजेक्ट की बात करें, तो वो नॉर्मल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व को फॉलो करता है। लेकिन अगर हम, अ, सीपीएम की बात करें तो सीपीएम के अंदर क्या होता है कि एक्टिविटी हो या चाहे पूरे प्रोजेक्ट की बात करें, ये दोनों ही नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जो है कर्व को फॉलो करते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। क्वेश्चन के अंदर हमसे सी-, पूछ-, सिंपल पूछा गया कि सीपीएम है वो क्या है, सीपीएम क्या होता है, एक्टिविटी ओरिएंटेड होता है, तो ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is the most correct estimate? Option हमें दिए गए हैं plinth area estimate, cube rate estimate, detailed estimate या फिर बिल्डिंग कॉस्ट इंडेक्स एस्टिमेट। देखिए जो मोस्ट एक्यूरेट, जो मोस्ट करेक्ट एस्टिमेट होता है वो होता है डिटेल्ड एस्टिमेट, तो ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The approximate cost of the complete labour as a percentage of the total cost of the building. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि कि total cost of the building है उसका कितना परसेंटेज होता है cost of the labour. Option में दिए हैं टेन परसेंट होता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है, फोर्टी परसेंट होता है या फिर फाइव परसेंट रहता है। तो जो बिल्डिंग्स की अगर हम बात करें तो जो कॉस्ट ऑफ द लेबर होती है वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट होती है कॉस्ट ऑफ द बिल्डिंग। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The quantity of wood for the shutters and doors and windows is calculated is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि वुड की क्वांटिटी की अगर हम बार कर, बात करें किसमें, डोर्स एंड विंडो के शटर, उनके दरवाजों की अगर हम बात करें उसकी जो क्वांटिटी है उसको किस यूनिट के अंदर उसको मेजर करते हैं। ऑप्शंस दिए गए हैं metre square, metre cube, lump sum होता है या फिर मीटर के अंदर होता है। उसकी जो क्वांटिटी है उसको हम स्क्वायर मीटर के अंदर उसको हम मेजर करते हैं। ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा, तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The life of teak wood doors and windows is usually taken to be. देखिए टीक वुड के जो डोर्स होते हैं या उसके जो विंडोज होते हैं उसकी जो लाइफ होती है उसको नॉर्मली लिया जाता है फोर्टी ईयर्स, यानी कि ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Potassium permanganate is used for. देखिए जो के एम एन ओ फोर होता है, पोटेशियम परमैंगनेट होता है, उसको किसके लिए यूज किया जाता है। ऑप्शन दिए गए हैं reducing hardness, reducing acidity, improving colour या फिर डीक्लोरिनेशन। पोटेशियम परमैंगनेट है उसको यूज किया जाता है डीक्लोरिनेशन, यानी कि ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The ratio of shear modulus to the modulus of elasticity when Poisson's ratio is point two five will be. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि shear मॉडुलस और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इन दोनों के रेशियो के बारे में हमें बताना है और क्वेश्चन के अंदर हमें पॉइजन्स रेशियो यानी कि म्यू की वैल्यू हमें पॉइंट टू फाइव दी गई है। देखते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। देखिए हम, हमें ये फॉर्मूला पता है E is equal to two G mu plus one, तो ये फॉर्मूला हमें पता है। म्यू की वैल्यू हमें पॉइंट टू फाइव दी गई है। हमें क्या है जी डिवाइड बाई ई निकालना है, तो जी डिवाइड बाई ई का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, one divide by two mu plus one हो जाएगा। इसके अंदर पॉइंट टू फाइव की वैल्यू हम म्यू की वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा पॉइंट फोर, यानी कि ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The section modulus of a circular section about its axis through centre of gravity is. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमें क्या बताना है, सेक्शन मॉडुलस बताना है, कौन से सेक्शन का, सर्कुलर सेक्शन का, about its centre of gravity. Circular section है और उसका डायमीटर अगर डी होगा तो अगर हम उसके मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें तो वो होता है पाई डी की power four divide by sixty four. ये आई एक्स आई वाई या कोई भी एक्सिस जो भी इसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी से पास हो रही है उसके लिए सेम होता है उसका moment of inertia. Section modulus की बात करें जेड, तो ये होता है I divide by Y, Y max. तो यहाँ पे वाई की जगह हम क्या लिख देंगे, D by two, D by two लिखेंगे। आई की वैल्यू हम यहाँ से पुट करेंगे तो हमारे पास जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी, सेक्शन मॉडुलस हो जाएगा पाई डी की power three divide by thirty two, यानी कि जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A beam of uniform bending strength will have at every cross section. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कोई एक बीम है उसके अंदर क्या है कि यूनिफॉर्म बेंडिंग स्ट्रेंथ है तो उसके हर एक क्रॉस सेक्शन पे क्या होगा। ऑप्शन में देखे हैं सेम डिफ्लेक्शन होगा, सेम स्टिफनेस होगी, सेम बेंडिंग मोमेंट होगा या फिर सेम बेंडिंग स्ट्रेस होगा। देखिए अगर कोई भी बीम है जो यूनिफॉर्म बेंडिंग स्ट्रेंथ अगर उसके अंदर है तो उसके हर एक क्रॉस सेक्शन पे उसका जो बेंडिंग स्ट्रेस होगा उसकी वैल्यू सेम होगी, यानी कि ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The maximum bending moment due to moving load on a fixed ended beam occurs. देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा गया है कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे अकर होगा जब कोई भी एक मूविंग लोड है वो फिक्स्ड एंडेड बीम के ऊपर मूव कर रहा है। तो ऑप्शन हमें दिए गए हैं at a support, under the load only, at a mid span, anywhere along the span. देखिए अगर कोई भी फिक्स्ड बीम है उसके ऊपर कोई भी मूविंग लोड जो है मूव कर रहा है तो जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है वो उसके सपोर्ट पे अकर होगा, उसके सपोर्ट पे जो आएगा, तो ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। टेक्निकल के 80 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। अभी हम राजस्थान जीके के 20 क्वेश्चन हैं उनको देखेंगे। सोडियम सल्फेट नमक राजस्थान के किस झील में बनता है? देखिए नमक के बारे में काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नमक उत्पादन के अंदर जो राजस्थान है इंडिया में तीसरे नंबर पे आता है, पहला गुजरात है, दूसरा तमिलनाडु है, तीसरे नंबर पे राजस्थान आता है। अगर हम झीलों से नमक उत्पादन की बात करें तो राजस्थान क्या है, प्रथम स्थान है। अभी झीलों के अंदर हम देखते हैं कौन कौन सी झीलों से राजस्थान में मुख्यतः जो नमक हम, हम जो है बनाते हैं। तो देखिए सबसे पहले नाम आता है सांभर झील का। जो सांभर झील है ये जयपुर में और नागौर के अंदर स्थित है। जयपुर की बात करें तो फुलेरा गांव जो इसके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। तो जिसका मोस्ट ऑफ द पार्ट है वो जयपुर के अंदर है, नागौर के अंदर थोड़ा सा पार्ट है सांभर झील का। और जो जितना भी इसका एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होता है वो जयपुर से ही होता है। और सांभर झील के बारे में बात करें तो यहाँ पे मेंथा, रूपनगढ़, खारी और खंडेला ये जो नदियाँ हैं ये अपना पानी लाकर सांभर झील के अंदर डालती हैं। तो इन चारों नदियों का नाम भी हमें पता होना चाहिए। देखिए सांभर झील जो है वो राजस्थान की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है और ये सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। तो ये दोनों बातें हमें ध्यान रखनी है। देखिए जो राजस्थान की जो सांभर झील है इसके अंदर पूरे भारत का 8.7% जो नमक का उत्पादन है वो सांभर झील से ही होता है। जो सांभर झील है वहाँ पे जो नमक का उत्पादन किया जाता है वो क्यारी पद्धति से किया जाता है। अगर हम यहाँ पे जो फैक्ट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने हिंदुस्तान सांभर सॉल्ट लिमिटेड की स्थापना 1964 के अंदर की थी, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। दूसरे नंबर पे है डिडवाना झील जो कि नागौर के अंदर है। यहाँ पे जो नमक की बात करें तो यहाँ के जो नमक के अंदर सबसे ज़्यादा फ्लोराइड है, इसकी वजह से यहाँ का जो नमक है वो खाने योग्य नहीं है, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। अब नमक की बात करें तो अगर खाने योग्य अगर नमक नहीं है तो इसके अंदर जो नमक है उसको हम यूज़ करते हैं चमड़ा उद्योग और कागज़ उद्योग के अंदर जो है इसके नमक का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर ही डिडवाना के झील के पास ही नागौर के अंदर ही यहाँ पे सोडियम सल्फेट संयंत्र और राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स की स्थापना की गई है। तो यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि सोडियम सल्फेट नमक जो है किस झील से बनता है, तो ये इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके अलावा एक पंचभद्रा झील है जो कि पंचभद्रा बाड़मेर के अंदर है। यहाँ पे जो नमक मिलता है वो सर्वश्रेष्ठ किस्म का नमक है, जिसके अंदर क्या है कि NaCl की मात्रा होती है 98% होती है। और ये जो पंचभद्रा झील है ये राजस्थान की नहीं बल्कि पूरे भारत की सबसे खारी झील भी है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। यहाँ पे क्या है कि खारवाल जात लोग हैं वो मोरली झाड़ी से नमक बनाते हैं, तो ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसलमेर जयपुर से 575 किमी किस दिशा में स्थित है? ऑप्शन में देंगे उत्तर, पश्चिम, पूर्व या फिर दक्षिण। जो जैसलमेर है वो जयपुर से उसके वेस्ट के अंदर है, उसके पश्चिम दिशा के अंदर जो है स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो बी है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान राजस्थान में कहाँ स्थित है? ऑप्शन में दिए गए हैं जोधपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ या फिर तिजारा। देखिए जो एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पे स्थित है? वो जोधपुर के अंदर स्थित है, तो ये हमें ध्यान रखना है। देखिए इसके साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि कजरी, कजरी की फुल फॉर्म है central arid zone research institute, जो ये भी जोधपुर के अंदर स्थित है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा संबंध असत्य है? ऑप्शन हमें दिए गए हैं माही बजाज सागर प्रोजेक्ट गुजरात एवं राजस्थान का प्रोजेक्ट है, ये बिल्कुल करेक्ट है। चंबल प्रोजेक्ट की बात करें तो राजस्थान एवं मध्य प्रदेश का प्रोजेक्ट है, ये भी करेक्ट है। ब्यास प्रोजेक्ट की बात करें तो राजस्थान, पंजाब एवं हरियाणा ये तीनों का प्रोजेक्ट है, तो ये भी करेक्ट है। तो इसका मतलब जो ऑप्शन फोर है वो गलत हो जाएगा, यानी कि हमारे लिए ऑप्शन फोर है जो इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बेणेश्वर मेला निम्न में से किन नदियों के डेल्टा पर आयोजित किया जाता है? देखिए क्वेश्चन के अंदर हमसे बेणेश्वर मेले के बारे में पूछा गया है। ऑप्शंस दिए गए हैं माही एवं सोम, चंबल एवं बनास, बाणगंगा एवं गंभीर या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए पहले बेणेश्वर मेले के बारे में हम कुछ बातें हम देख लेते हैं। देखिए जो बेणेश्वर मेला है ये माघ मास की पूर्णिमा को नटवरपुरा गाँव में लगता है, जो कि डूंगरपुर जिले के अंदर स्थित है। ये जो मेला है इसको आदिवासियों का कुंभ भी बोलते हैं, बागड़ का कुंभ भी बोलते हैं, बागड़ प्रदेश का पुष्कर भी बोला जाता है। अब यहाँ पे क्या है कि माही नदी, सोम नदी और जाखम नदी तीनों नदियों का क्या है त्रिवेणी संगम होता है। कहाँ पे? बेणेश्वर डूंगरपुर के अंदर। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। कौन कौन सी नदियां मिलती हैं? माही, सोम एवं जाखम। ऑप्शन वन है करेक्ट हो जाएगा। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान में पंचायती राज किस वर्ष में स्थापित हुआ? तो चलिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले कुछ बातें हम पहले पंचायती राज के बारे में देख लेते हैं। देखिए जो पंचायती राज है उसके जो जनक हैं वो बलवंत राय मेहता को कहा जाता है, तो ये हमें पता होना चाहिए। देखिए राजस्थान के अंदर पंचायती राज की बात करें तो वो बगदरी गांव नागौर राजस्थान के अंदर जो है इसको शुरू किया गया है। इसके जो उद्घाटनकर्ता थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और उस टाइम पे राजस्थान के जो मुख्यमंत्री थे वो थे मोहनलाल सुखाड़िया। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान की कौन सी नदी अपने बहाव क्षेत्र में कर्क रेखा को दो बार पार करती है? ऑप्शन में दिए गए हैं बनास, लूनी, माही या फिर चंबल। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है माही नदी है जो कर्क रेखा को दो बार जो कट करती है। माही नदी के बारे में कुछ बातें देख लेते हैं। माही नदी है उसका जो उद्गम है वो मेहंद झील, धार जिला एमपी से उद्गम होता है उसका, मेहंद झील से, तो ये हमें ध्यान होना चाहिए। जो माही नदी है उसको आदिवासियों की गंगा, बागड़ की गंगा, कांठल की गंगा या फिर दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा के नाम से भी जाना जाता है। ये जो माही नदी है ये डूंगरपुर और बांसवाड़ा की सीमा का निर्धारण करती है। तो ये बातें सारी हमें ध्यान होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रॉक फॉस्फेट राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? देखिए रॉक फॉस्फेट के बारे में पूछा गया, ऑप्शन दिए गए हैं उदयपुर, रामपुर, भीलवाड़ा या फिर बांसवाड़ा। देखिए राजस्थान के अंदर अगर हम जो है रॉक फॉस्फेट की बात करें तो इसके अंदर हमारा प्रथम स्थान है राजस्थान का उत्पादन के अंदर। अगर हम शुद्धिकरण की बात करें तो उसके लिए एक परिशोधन संयंत्र स्थापित किया गया है कहाँ पे, उदयपुर के अंदर, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। जो ये रॉक फॉस्फेट है इसका यूज किया जाता है उर्वरक के रूप में सुपर फॉस्फेट बनाने के अंदर। और अगर उसके उत्पादन क्षेत्र की बात करें तो राजस्थान के अंदर उदयपुर के अंदर एक झामड़ कोटड़ा है और जैसलमेर के अंदर बिरमानिया व लाठी क्षेत्र हैं, इसके लिए जो है वो प्रसिद्ध हैं। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पंचायती राज के मुख्य स्तर हैं, ऑप्शंस में दिए गए हैं ग्राम पंचायत, ब्लॉक पंचायत, जिला परिषद या फिर उपयुक्त सभी। तो जो है इसका आंसर है उपयुक्त सभी। जो पंचायती राज हैं इसके तीन, ये त्रिस्तरीय हैं तो इनके ये तीनों स्तर हैं, तो हमें ध्यान रखना है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए पंचायती राज है जो एक राज्य सूची का विषय है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। इसको क्या है कि अनुच्छेद 243 के अंदर पंचायती राज का वर्णन किया गया है। पंचायती राज जो अधिनियम है उसको उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर उसको पारित किया गया। तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, तो ये पंचायती राज से संबंधित है, तो ये बातें भी हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस जापानी कंपनी के साथ रिको ने नीमराना औद्योगिक क्षेत्र में उद्योग स्थापित करने के लिए अनुबंध किया? जेट्रो, हेट्रो, होंडा, सियोल या फिर Mitsubishi. Rajasthan state industrial development and investment corporation, इसने किया है कि जापानीज कंपनी है, Japanese external trade organisation JETRO, इसके साथ जो है एमओयू साइन किया है और राजस्थान के अंदर गिलोट और नीमराना के अंदर जो है औद्योगिक क्षेत्रों का ये निर्माण कर रहे हैं। तो हमें ये दोनों नाम भी याद रखने हैं, गिलोट और नीमराना। यहाँ पे कौन है? जेट्रो। तो ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न स्वतंत्रता सेनानी एवं उनके कार्यक्षेत्र के संबंधित कौन सा संबंध असत्य है? ऑप्शन हमें दिए गए हैं अर्जुन लाल सेठी के बारे में, जयनारायण व्यास के बारे में, केसरी सिंह बारहट और गोविंद गिरी। तो पहले इन चारों स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में कुछ बातें देख लेते हैं। देखिए जो अर्जुन लाल सेठी है उनका जन्म जयपुर के अंदर हुआ था। इनको क्या है, जयपुर जन जागृति के जनक माना जाता है और ये राजस्थान के क्या है, प्रथम क्रांतिकारी हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, हमें ध्यान रखना है। जयनारायण व्यास के बारे में हम बात करें तो इनको राजस्थान का लोकनायक, लक्कड़ और फक्कड़, धुन के धनी, ये सब नामों से पुकारा जाता है। और इनका जो जन्म हुआ था वो जोधपुर के अंदर हुआ था। ये जो हैं जयनारायण व्यास जी हैं, ये राजस्थान के एकमात्र मनोनीत एवं निर्वाचित मुख्यमंत्री रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट बात है, हमें ध्यान रखनी है। इन्होंने क्या है कि मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना भी की थी। अगर हम केसरी सिंह बारहट के बारे में बात करें तो इन्हें राजस्थान केसरी के नाम से जाना जाता है। इनका जो जन्म हुआ था वो देवपुरा गांव भीलवाड़ा के अंदर जन्म हुआ था और इनका जो पूरा परिवार है वो देश के लिए शहीद हो गया था। और इन्होंने क्या है कि मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को चितावनी रा चुंगटिया नामक तेरह सोरठे भेजे थे। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, हमें ध्यान रखना है। गोविंद गिरी के बारे में कि उनका जो जन्म है वो बांसिया गांव डूंगरपुर के अंदर उनका जन्म हुआ था। ये जो है लसाड़िया आंदोलन से इनका जो है संबंध है, तो ये हमें पता होना चाहिए। अब इसमें क्या है कि मेवाड़, बागड़ और आसपास के क्षेत्रों के बिलों में सामाजिक सुधार के लिए इन्होंने क्या है संप सभा की स्थापना करी थी। तो संप सभा की स्थापना किसने की थी? गोविंद गिरी ने। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। अब देखिए 1913 ईस्वी में क्या हुआ, 1913 ईस्वी में जब जब संप सभा का सम्मेलन हो रहा था तो मानगढ़ बांसवाड़ा के अंदर क्या हुआ कि अंग्रेजों ने वहाँ पे गोलियाँ चला दी। तो इस वजह से मानगढ़ को वहाँ पे बागड़ का जलियांवाला हत्याकांड के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये बात भी हमें ध्यान रखना है। तो जो अर्जुन लाल सेठी है उनका जो कार्य क्षेत्र है वो जयपुर है, तो ये जो है गलत दिया हुआ है। जयनारायण व्यास का जो कार्यक्षेत्र जोधपुर है, मारवाड़ है, ये बिल्कुल करेक्ट है। केसरी सिंह बार बारट की बात करें तो इनका जो कार्यक्षेत्र है ये मेवाड़ है, बिल्कुल करेक्ट है। गोविंद गिरी की बात करें तो इनका वागड़ है। तो ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा ग्राम पंचायत की आय का साधन नहीं है? ऑप्शन हमें दिए हैं संपत्ति कर, ये है बिल्कुल करेक्ट है, गृह कर ये भी करेक्ट है, भूमि कर भी करेक्ट है, आय कर नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ बानवे में किस संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज अधिनियम संसद द्वारा पारित किया गया था? ऑप्शन हमें देखें सत्तरवां, बहत्तरवां, चौहत्तरवां, अड़सठवां। देखिए पहले पंचायती राज के संविधान संशोधन के बारे में कुछ बातें हम जान लेते हैं। देखिए पहली बार पंचायती राज को उन्नीस सौ नवासी ईस्वी के अंदर चौंसठवां संविधान संशोधन विधेयक के नाम से इसको लाया गया था। लोकसभा में इसको पारित कर दिया गया था, लेकिन राज्यसभा के अंदर ये पारित नहीं हो पाया। फिर 16 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी के अंदर बहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक पेश किया गया, लेकिन जो संयुक्त संसदीय समिति ने उस, उसको जो सहमति है वो जुलाई उन्नीस सौ बानवे के अंदर दी। अभी जब उन्होंने जब सहमति दी तो इसको बहत्तरवां संविधान संशोधन की जगह इसका जो क्रमांक चेंज कर कर तिहत्तरवां संविधान संशोधन कर दिया गया। अभी 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को लोकसभा के अंदर इसको पारित कर दिया गया और अगले ही दिन 23 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को राज्यसभा के अंदर भी इसको पारित कर दिया गया। फिर 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ने इसको अपनी मंजूरी दे दी और फिर 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसको परिवर्तित कर दिया गया, इसको लागू कर दिया गया। इसलिए 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो बी है इसको करेक्ट कर देंगे। चौहत्तरवें संविधान संशोधन की बात करें तो वो अर्बन से रिलेटेड है और जो अगर तिहत्तरवां संविधान संशोधन है वो रूरल से, पंचायती राज से संबंधित है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मनरेगा कार्यक्रम में न्यूनतम कितने दिनों के रोजगार की गारंटी दी गई है?
ऑप्शन में दिए गए हैं 60 दिनों की, 100 दिनों की, 80 दिनों की या फिर 120 दिनों की। तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन बी, एक परिवार के मिनिमम एक सदस्य को 100 दिनों के रोजगार की गारंटी दी गई है मनरेगा के अंदर। अभी राजस्थान के अंदर जो अकुशल श्रमिक है उसको मिनिमम मानदेय, जो मिनिमम भत्ता है डेली का वेजेस की बात करें तो मिनिमम 220 रुपये अकुशल श्रमिक को दिए जाते हैं, जो कि पहले एक सौ निन्यानवे रुपये थे, अभी थोड़े टाइम पहले 21 रुपये बढ़ाकर उसको एक सौ निन्यानवे से 220 रुपये पर डे कर दिया गया है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा काम जिला मजिस्ट्रेट का नहीं है? ऑप्शन हमें दिए गए हैं कानून एवं व्यवस्था बनाए रखना, maintenance of law and order बिल्कुल करेक्ट है। भूमि कर की वसूली, कलेक्शन ऑफ लैंड रेवेन्यू, ये भी करेक्ट है। Implementation of poverty alleviation programme, ये भी करेक्ट है। Conduct of local bodies election, स्थानीय निकायों में चुनाव करवाना, तो ये जो है ऑप्शन जो गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान में निम्न किस शहर में नगर निगम कार्यरत है? ऑप्शन में दिए गए हैं जयपुर, जोधपुर, उपयुक्त दोनों या फिर दोनों स्थानों पर नहीं। तो पहले हम देखते हैं राजस्थान में कहाँ कहाँ नगर निगम है। देखिए राजस्थान के अंदर टोटल नगर निगम की बात करें तो यहाँ पे 10 टोटल नगर निगम है। अगर हम नगर निगम वाले शहरों की बात करें तो टोटल 7 शहरों के अंदर है। देखिए ऐसा क्यों है? देखिए नगर निगम बनाने के लिए मिनिमम पॉपुलेशन जो चाहिए होती है वो चाहिए होती है 5 लाख होनी चाहिए या उससे ज़्यादा हो तो आप वहाँ पे नगर निगम बना सकते हैं। तो अभी 2019-20 के अंदर क्या हुआ, राजस्थान के 3 शहर कौन-कौन से, जयपुर, जोधपुर और कोटा, यहाँ तीनों जगह जो पॉपुलेशन है वो 10 लाख को क्रॉस कर चुकी है। तो 5 लाख के लिए एक नगर निगम चाहिए, अब 10 लाख क्रॉस कर दिया तो इन तीनों शहरों के अंदर क्या है, दो-दो नगर निगम बना दिए गए हैं। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। टोटल शहरों की बात करें तो 7 शहर हैं। 7 शहर कौन-कौन से हैं? जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर, बीकानेर, जयपुर और भरतपुर। और अगर टोटल नगर निगम की बात करें तो टोटल 10 नगर निगम है। जयपुर के अंदर कौन सी बनाई है? पहले जयपुर नगर निगम थी, अभी जयपुर नगर निगम हेरिटेज बना दिया गया है। जोधपुर की बात करें तो जोधपुर नगर निगम नॉर्थ और जोधपुर नगर निगम साउथ दो हो गई हैं। कोटा नगर निगम नॉर्थ और कोटा नगर निगम साउथ, ये दो कोटा के अंदर हैं। अजमेर नगर निगम, बीकानेर नगर निगम, उदयपुर नगर निगम और भरतपुर नगर निगम, तो ये टोटल 10 हैं। क्वेश्चन का जो हमारा पूछा गया था तो जयपुर और जोधपुर दोनों के अंदर हैं, यानी कि ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान राजस्थान विधानसभा है, ऑप्शन दिए गए 12वीं, 13वीं, 14वीं या फिर 15वीं। देखिए ये क्वेश्चन पेपर जो है जनवरी 2014 का पेपर है, तो इसके लिए उस टाइम पे जो विधानसभा थी वो 14वीं विधानसभा थी, तो ये हमें ध्यान रखना है। लेकिन जो अभी लेजिस्लेटिव असेंबली है राजस्थान की वो 15वीं जो है विधानसभा है। और इस विधानसभा में जो स्पीकर हैं अभी वो हैं सीपी जोशी जी, और जो चीफ मिनिस्टर हैं राजस्थान के वो हैं अशोक गहलोत, और जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन है वो है गुलाब चंद कटारिया। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिंदू कैलेंडर में किस माह में कैला देवी मेला आयोजित किया जाता है? ऑप्शन में देखे हैं फाल्गुन, चैत्र, वैशाख या फिर ज्येष्ठ। देखिए पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें देख लेते हैं। देखिए जो कैला देवी जो हैं वो करौली की यदुवंशी राजवंश की कुल देवी हैं। यहाँ पे कभी क्या है कि मांस का भोग नहीं लगता है। ये जो मंदिर है वो 19वीं शताब्दी में गोपाल सिंह ने कालीसिल नदी के मुहाने पर त्रिकुट पहाड़ी पर इसका जो निर्माण करवाया था और यहाँ पे प्रतिवर्ष चैत्र शुक्ल अष्टमी को लक्खी मेला लगता है। तो ये लक्खी मेला है, इसका नाम भी हमें ध्यान रखना है। और यहाँ पे इस मेले के अंदर खास बात क्या है, यहाँ पे लंगूरिया गीत जो कि भक्ति गीत हैं और जो घुटकन नृत्य हैं यहाँ के जो प्रसिद्ध हैं, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का वो हो जाएगा ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रह्मा मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ऑप्शंस देखें अजमेर, उदयपुर, जयपुर या फिर बीकानेर। देखिए जो ब्रह्मा जी का मंदिर है वो राजस्थान में अजमेर के अंदर जो है वो स्थित है। ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन में दिए गए हैं भारत के राष्ट्रपति, राजस्थान के राज्यपाल, राजस्थान के मुख्यमंत्री या फिर भारत के प्रधानमंत्री। देखिए अगर उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की बात करें तो उनकी जो नियुक्ति करता है वो करते हैं राष्ट्रपति। अगर हमसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि उनको शपथ कौन दिलाता है तो वो शपथ दिलाते हैं उनके जो है संबंधित राज्यों के राज्यपाल उनको शपथ दिलाते हैं। तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अभी राजस्थान के अंदर हाई कोर्ट के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम देख लेते हैं। देखिए राजस्थान हाई कोर्ट जो एस्टेब्लिश हुआ था वो 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को जो इसको एस्टेब्लिश हुआ था। प्रिंसिपल सीट है वो जोधपुर के अंदर है और जो इसकी सर्किट बेंच है, इसकी खंडपीठ है जो जयपुर के अंदर है, ये भी हमें ध्यान रखना है। पे जो जजेस होते हैं उनके रिटायरमेंट की जो मैंडेटरी एज है वो 62 ईयर होती है हाई कोर्ट में। और जो जजेस की अगर हम नंबर्स की बात करें तो यहाँ पे टोटल 50 जजेस हैं, जिसके अंदर वन प्लस फोर्टी नाइन यानी कि एक जो है चीफ जस्टिस हैं और जो 49 है अन्य न्यायाधीश हैं, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। टोटल 50 है, वन प्लस फोर्टी नाइन। अगर हम चीफ जस्टिस की बात करें राजस्थान हाई कोर्ट की, अभी करंटली अभी सैंतीसवें चीफ जस्टिस हैं इंद्रजीत महंती जी, जो कि उड़ीसा से बिलोंग करते हैं और इससे पहले ये बॉम्बे हाई कोर्ट में थे। अगर हम राजस्थान के फर्स्ट चीफ जस्टिस की बात करें वो थे कमलकांत वर्मा, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। और सबसे लॉन्गेस्ट पीरियड के लिए कौन चीफ जस्टिस रहे राजस्थान के, तो वो थे कैलाश वांचू जी, जिन्होंने अप्रोक्सीमेटली सात साल के करीब, ये दूसरे चीफ जस्टिस थे राजस्थान के, अप्रोक्सीमेटली सात साल के करीब इन्होंने जो है इस पोजीशन पे रहे। तो ये सारी बातें हमें ध्यान रखनी है। तो इसी के साथ हमारे 100 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आई होप कि आपको ये video पसंद आया होगा। engineers vault के चैनल पे इस तरह के और भी वीडियोस आते रहेंगे, तो मेक श्योर कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपके कोई भी सजेशंस हो, आपकी कोई भी क्वेरीज हो, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हैं या डायरेक्टली ईमेल भी कर सकते हैं। अगर आपको इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन की pdf चाहिए तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। अगर rajasthan jen के और भी पेपर के सॉल्यूशंस आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। So keep Watching, keep Learning, see you in the next video. Namashkaar.